Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching NEW INDIAN ERA। तो आज के इस प्यारे से वीडियो में हम लेक्चर नंबर 2 देखने वाले हैं अपने चैप्टर नंबर 11 इन्हांसमेंट इन foodproduction। आज हम देखेंगे Plant Breeding हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक को। उसके बाद हम लोग इंडिया में कौन से कौन से फूड्स क्रिएट और प्रोडक्ट, उनका प्रोडक्शन किया जाता है वो देखेंगे। देन उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग टिश्यू कल्चरिंग करेंगे। फिर उसके बाद हम लोग माइक्रो प्रोपगेशन देखेंगे। फिर हम लोग बायोफोर्टिफिकेशन और सिंगल सेल प्रोटीन, इन सारे टॉपिक को आज हम कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक हैं, लिखने के लिए बहुत बड़े हैं बट समझने के लिए बहुत छोटे टॉपिक हैं और बहुत ही ईजिली आज हम इन टॉपिक्स को क्रैक करेंगे। ठीक है, तो welcome Aniket, welcome Vishal, welcome Aarti, welcome Suhani, how are you Sheikh Tanveer, कैसे हो फिल्मी एरा, वेलकम अभिषेक बंसोड़े, कैसे हो राज खुड़े, क्या बात है। <laughs> Welcome everyone, welcome Ajinkya, welcome Ajju, welcome Abhishek, Nikita, Pradeep, yes welcome everyone. चलो फटाफट सब लोग आ जाओ। Welcome Divya, Pranjali, Khushi Thakur, how are you, कैसे हो सृष्टि, एवरीवन। चलो ठीक है, तो सब लोग फटाफट जल्दी सेशन के अंदर आ जाओ, देन हम लोग स्टार्ट करेंगे आज के इस प्यारे से वीडियो को। तो कल का लेक्चर नंबर 1 कैसा रहा, आप सबने उसको रिवाइज किया, अच्छे से देखा, आप सबने नोट्स बनाई होगी अच्छे से उसकी। तो जल्दी जल्दी मुझे एक बार बता दो कि कैसा रहा लेक्चर, लेक्चर नंबर 1 कैसा था। मैंने देखा कि तुम लोग ने एक ही दिन के अंदर 9000 महाराष्ट्र के बच्चों ने उस वीडियो को देख लिया और डेफिनेटली वो लेक्चर बहुत ही मजा आया होगा। यार छोटे मोटे कुछ डाउट्स मैं आप लोग के क्लियर करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि जो तुम्हारे छोटे मोटे डाउट्स हैं वो आपके डाउट्स एकदम क्रैक हो जाएं, क्लियर हो जाएं। ठीक है, तो आ जाओ। आज की जो पीपीटी है वो भी मैंने थोड़ा सा क्लियरिटी के साथ बनाई है कि आज डेफिनेटली आपको सारी की सारी क्लियरिटी दिख रही होगी, आप खुद महसूस कर रहे होंगे कि आज की जो पीपीटी है वो क्लियर है। थोड़े से जो बच्चों के डाउट्स हैं उनको थोड़ा सा मैं क्लियर कर दूं। कुछ बच्चों, बच्चे कह रहे थे कि भैया why you started chapter 11, मतलब आपने चैप्टर 4 तक पढ़ाया, देन उसके बाद आप चैप्टर 11 क्यों स्टार्ट कर दिए। देखो ये क्यों स्टार्ट कर दिए, ये इसका रीजन ये है कि हम लोग अभी चैप्टर नंबर 11, 12, 13, 14, 15 और जो 16 होगा तो 16, तो इतने चैप्टर हम सबसे पहले कवर कर देंगे, मतलब इनको हम कंप्लीट करेंगे। क्योंकि मैंने कल ही बताया था कि अगर आपने सिर्फ इनको भी पढ़ लिया ढंग से तो आप 70 में से इजीली 25 से 30 मार्क्स निकाल सकते हो। And this is the reason कि मैं इन चैप्टर को पहले करवा रहा हूं। और ये जो चैप्टर हैं ये BIOLOGY के मोस्ट इजीएस्ट चैप्टर हैं, BIOLOGY के सबसे इजी चैप्टर्स हैं ये, सबसे इजी जो इन चैप्टर को वो बच्चा भी पढ़ सकता है जिसको ज्यादा BIOLOGY में पकड़ नहीं है, जो कि मतलब थोड़ा सा उसको ज्यादा अच्छे से क्लियरिटी नहीं है उसको, वो लड़का भी इनको अच्छे से कवर कर सकता है, पढ़ सकता है। इन बातों को आपको ध्यान रखना है। तो इसीलिए मैं चैप्टर 11, 12, 13, 14, 15 पहले करवाऊंगा एंड देन उनके बाद, इसके बाद मैं वापस से अपना चैप्टर 5, 6, 7, 8, 9 करवा दूंगा। चैप्टर नंबर जो 7, 8, 9 है और 10 है, ये बहुत बड़े चैप्टर हैं, इतने बड़े चैप्टर कि 20-25 पेजेस के एक चैप्टर हैं। तो इन चैप्टर को अच्छे से डिटेल में हम करवाएंगे। हम इसी महीने के अंदर पूरा कोशिश करेंगे कवर करने का सिलेबस, डोंट वरी। तो आप सब बस पढ़ाई में अगर फोकस करोगे तो आप सबका बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। चलो तो अब स्टार्ट किया जाए। हाउ इज द जोश? चलो शुरू करें। और हाँ, एक चीज और बता दूं कि एक लड़का कह रहा था भैया कि आप ना खुद से हैंड राइटिंग किया करो। देखो यार, BIOLOGY के अंदर कुछ ऐसे चैप्टर हैं जिनमें सिर्फ थियरीज है। अब अगर तुम ही मुझे बताओ कि अगर हम किसी टॉपिक में पढ़ रहे हैं कि राइस दुनिया में कितने टाइप का होता है, तो राइस के जितने भी टाइप्स हैं, कौन से कौन से टाइप में कौन से कौन से कंट्री में होता है, तो इसको नोट्स में लिखने की कोई जरूरत है नहीं है। ये तो थियरी है, इसको जस्ट एक बार जनरल नॉलेज जैसा आपको पढ़ना है, जस्ट इंफॉर्मेशन बेस्ड चैप्टर है ये, इनमें कोई कॉन्सेप्ट तो है नहीं, लेकिन इनका वेटेज बहुत ज्यादा है, आपको अच्छे खासे परसेंटेज दिला सकता है एग्जामिनेशन में। इवन एमएसटी सीटी में भी यहां से क्वेश्चन बहुत अच्छे से आते हैं, तो इसलिए आपको इन टॉपिक्स में ज्यादा फोकस करना चाहिए, ठीक है। और पूरा थियरी बेस्ड रहेगा। जिन टॉपिक्स में नहीं लिखवाना है उसमें मैं खुद हैंड हैंड राइटिंग करके अच्छे से नोट्स क्रिएट करके और आपको समझाता हूं, बट यहां पूरा थियरी है तो यहां पे थोड़ी मैं लिख सकता हूं बार बार। तो आप ना थोड़ा सा अपने माइंड से ये वहम हटा दो कि हर चैप्टर को सेम तरीके से पढ़ा जाता है। हर चैप्टर को सेम तरीके से नहीं पढ़ सकते, सबको पढ़ने का अलग-अलग तरीका होता है। तो आप ना इन चैप्टर को जनरल नॉलेज की तरह बस बैठ के सुनने का काम किया करो, और इंपॉर्टेंट पॉइंट जब मैं बताऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, उसको मार्क कर लिया करो, ठीक है। और इंपॉर्टेंट लाइन बताऊंगा, डायग्राम आएगी तो डायग्राम बताऊंगा, इन सब पे आप लोग मार्कअप कर लिया करो, उसको अच्छे से ध्यान दिया करो, ठीक है। और हाँ, कल से सारे लेक्चर बाकी के भी शुरू हो जाएंगे, 110% शुरू हो जाएंगे, टेंशन बिल्कुल भी आप मत लो। तो चलो अब हम पढ़ाई में ध्यान देते हैं, ठीक है। किसी के कमेंट में ध्यान मत दो, बस आप लोग फोकस करो अपने स्टडी में, क्योंकि जो बच्चा पढ़ेगा वही तो आगे बढ़ेगा, और जो फालतू की कंट्रोवर्सी, इधर उधर बातें और चैट बॉक्स में पढ़ेगा वो बस वहीं का वहीं रह जाएगा। तो लेट्स बिगिन विद द टॉपिक। आज के इस टॉपिक में हम शुरुआत करने वाले हैं कि किस तरीके से हम देखेंगे कि हमारा Plant Breeding होती है, हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक हम पूरा कंप्लीट तरीके से आज हम पढ़ेंगे। मैं गाइज आप सबको बता दूं कि आज के इस वीडियो के अंदर मैं एक मिनट आपको पेज नंबर बता दूं कि कहां पे चल रहा है। अगर तुम होशियार बच्चे हो तुम खुद ही मुझे पेज नंबर बता दो, बट फिर भी मैं तुम्हें बताता हूं कि अभी।
कहाँ पे चल रहा है, ठीक है। ध्यान देना जरा अच्छे से, एक मिनट जस्ट मुझे देखना पड़ेगा बुक खोल के, क्योंकि मैं बुक खोल के रखता नहीं हूँ ना। तो हमारा पेज नंबर 247 में आ जाओ, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं। तो पेज नंबर 247 से हम शुरुआत करेंगे, ठीक है। लेट्स बिगिन। सब लोग पेज नंबर 247 में आ जाओ। चलो अब हम देखेंगे कि हाइब्रिडाइजेशन एंड इट्स टेक्निक। अच्छा, पहले हम ये समझेंगे कि जो प्लांट की ब्रीडिंग है, वो प्लांट की जो ब्रीडिंग है वो ब्रीडिंग हम क्यों करते हैं, और दूसरी बात अगर हम करते भी हैं तो इससे फायदा क्या होता है। तो हमने देखा था कि जो पहले के फूड मटेरियल होते थे, राइस, वीट, जवारी, मक्का वगैरह, ये सब में इतना न्यूट्रिशन होता नहीं था। तो इन सब में न्यूट्रिशन लाने के लिए हमें प्लांट की ब्रीडिंग करनी पड़ गई। What is plant breeding? तो किसी एक प्लांट से, एग्जिस्टिंग प्लांट से एक ऐसे प्लांट को प्रोड्यूस करवाना जिसके अंदर ज्यादा न्यूट्रिशियस वैल्यू हो, जिसके अंदर न्यूट्रिशन बहुत ज्यादा हो, इसी चीज को हम Plant Breeding कहते हैं। हालांकि Plant Breeding जब हम करते हैं तो हम एग्जिस्टिंग वाले प्लांट के अंदर जीन में कुछ चेंजेस करते हैं, उसके जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस करते हैं, उसके हेरिडिटरी चेंजेस उसके अंदर हम करते हैं। तो ये सब कुछ पॉसिबल होता है हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक की मदद से, ठीक है। चलो अब देखते हैं कि ये टेक्निक आखिरकार होती क्या है, आपको समझ में आएगी। तो ये पूरा Plant Breeding का सबसे बड़ा चीफ मेथड है, आप बस इतना ध्यान रखो। और इसका मेन काम होता है क्रॉप के इंप्रूवमेंट में। जो हमारे किसान भाईजान होते हैं, इन, इन लोग को इससे बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलता है। क्रॉप का इंप्रूवमेंट बोलेगा तो जो भी क्रॉप्स होती हैं उनके अंदर क्वांटिटी प्लस क्वालिटी, यानी कि न्यूट्रिशियस वैल्यू भी बढ़ेगी, यानी कि दो चीजें बढ़ेंगी, उन प्लांट के अंदर न्यूट्रिशन भी बढ़ेगा प्लस उनके अंदर जो क्वांटिटी है वो भी बढ़ेगी। तो इससे हमारे किसानों को दोनों तरफ से फायदा होता है और हम इंसानों को भी। तो हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक बेसिकली इसी चीज पे ध्यान देती है। ये बेसिकली यूज करते हैं effective means of combining together the desirable characters of two और मोर वैरायटीज। ये तो मैंने आपको कल ही बताया था कि यहां पे होता है क्रॉस पॉलिनेशन। क्रॉस पॉलिनेशन बोलने का मतलब यह है कि मान लो तुम्हें जो भी तुम्हारा डिजायर है कि तुम्हें कुछ ऐसा प्लांट चाहिए, तो तुम क्या करोगे, कुछ ऐसे ही प्लांट के जीन्स को निकाल के तुम यहां पर क्या करोगे, डालोगे, या कुछ ना कुछ जेनेटिक मॉडिफिकेशन करोगे, तब जाके तुम्हें ये डिजायरेबल जो प्लांट है तुम्हें मिलेगा। तो ये सब कुछ पॉसिबल है with the help of hybridization technique. By this method one can create new genetic combination. New genetic combination का मतलब यही है कि तुम एक किसी पेरेंट्स का जीन उठाओ और किसी और पेरेंट का जीन उठाओ और इन दोनों को मिला करके कुछ नया क्रिएट कर दो।
तो जेनेटिक कॉम्बिनेशन तुम्हें नया नया मिलता है जो भी एग्जिस्टिंग कैरेक्टर है उसकी मदद से, ठीक है। और इससे हमारे दुनिया में प्लांट्स में हाइब्रिड विगर क्रिएट होता है, मतलब बहुत ज्यादा वैरायटीज क्रिएट होती हैं। मतलब कि क्रॉस पॉलिनेशन करोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि तुम्हें बहुत ज्यादा वैरायटीज मिलेंगी, बहुत सारी नई नई स्पेसीज मिलेंगी। इसलिए तुमने खुद अगर किसान हो, तुम्हारे गांव में अगर तुमने देखा होगा तो जो चावल होता है या गेहूं होता है, वीट, इसकी बहुत सारी हजारों वैरायटीज होती हैं, ठीक है। आज हम इन सारी वैरायटीज के बारे में पढ़ेंगे। आ जाओ देखते हैं कि हाइब्रिडाइजेशन में कौन से कौन से स्टेप्स का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे पहला है इंट्रा वराइटल। इंट्रा वराइटल और इंटर वराइटल, इन दोनों में क्या फर्क है? वराइटल मतलब होता है वैरायटीज, कौन सी कौन सी वैरायटीज अवेलेबल है। तो इंटर वैरायटीज का मतलब, जैसे कि तुम बोलते हो इंटरनेशनल, तो दो नेशन के बीच में, तो वैसे ही इंटर वराइटल मतलब दो स्पेसीज के बीच में जो भी हम क्रॉसिंग करवाते हैं और हमें नया प्लांट मिलता है उसे हम इंटर वराइटल कहते हैं। इंट्रा बोलेगा तो एकदम एक ही ग्रुप के अंदर दोनों का, जैसे कि मान लो अगर गुड़हल का फूल है तो गुड़हल के फूल का गुड़हल के फूल से ही, बट दो अलग अलग पावर के साथ, जैसे कि एक स्ट्रेंथ है, एक में कोई स्ट्रेंथ ही नहीं है, तो ऐसा कुछ इंट्रा वराइटल हम लोग क्रॉसिंग करवाते हैं। एक इंटर स्पेसिफिक होता है, मतलब कि सेम जीनस होगा और उसकी स्पेसीज एकदम अलग अलग होंगी। फॉर एग्जाम्पल उसके जीनस जो कैरेक्टर होता है, जैसे क्लासेस, जीनस, ग्रुप्स आपको पता होगा होते हैं, तो सेम जीनस रहेगा बस स्पेसीज अलग रहेंगी और उनका हम लोग यहां पर क्रॉसिंग करवाते हैं। ऐसे ही इंटरजेनेरिक मतलब कि फैमिली सेम रहेगी लेकिन जो इनका जेनेरा होगा वो एकदम डिफरेंट रहेगा। तो ये चीज आपने पढ़ी भी होगी कि एक स्टेप होता है, क्ला-, आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा इस चीज को कि क्लास, फिर उसके बाद जेनेरा, फिर जीनस, फिर उसके बाद स्पेसीज, फिर वैरायटीज, फिर जो भी चीजें ऐसे आती जाती हैं, तो ये सब कुछ आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जो भी पेरेंट प्लांट होता है, मतलब जो मेन प्लांट है, जिस प्लांट को बदल के हम कुछ नया प्लांट बना रहे होते हैं, यही तो होता है Plant Breeding के अंदर। तो जो पेरेंटल प्लांट्स है are distantly related, such crosses are also called wide और डिस्टेंट क्रॉस। मतलब कि ये जो प्लांट होगा, ये जो नया प्लांट बन रहा है उससे इसका दूर दूर तक रिलेशन नहीं होता। लेकिन जो भी अब देखो, क्योंकि ये जो नया बन चुका है इसके अंदर के पूरे जेनेटिक मेकअप अलग अलग हो गया ना। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊं तो जो तुम्हारे गांव में आम का पेड़ होता है और तुम्हारे नानी के गांव जाओगे तो वहां पे जो आम का पेड़ होता है, दोनों सेम सेम मिलते हैं क्या? हर जगह आम की वैरायटीज भी अलग होती है। जैसे हापूस आम और नॉर्मल एक लंबा वाला आम होता है, उन दोनों का अलग अलग वैरायटी है ना। तो ये जो दोनों आम बनाए गए हैं ये नॉर्मल आम के अंदर ही उनके जीन में चेंजेस करके क्रिएट किया गया है।
तो ये सारी चीजें इस तरीके से होती हैं, नया Plant Breeding बन गई। वरना जो नॉर्मल आम का पेड़ होता है, तुम्हारे गांव में जाओगे जो नॉर्मल रोड के किनारे आम का पेड़ लगा होता है, वो आम का पेड़ कितना एकदम चुसेला जैसा दिखता है <laughs> एकदम नॉर्मल सा दिखता है, उसमें कोई ऐसा लगता है कि कितना आसान सा है वो, समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है? तो वो वाला आम का पेड़ एकदम आसान होता है, तो वो तो एकदम सिंपल देसी आम है <laughs> लेकिन जो हापुस है वो लंबा वाला एक आता है वो है, ये सब Plant Breeding के थ्रू प्रोड्यूस किए गए हैं। आप सबको पता है गाइस कि हमारे इंडिया के अंदर सबसे बड़ा मैंगो इंपोर्टर और एक्सपोर्टर कौन है? ये भी अंबानी की कंपनी है <laughs> गुजरात में रख दिया उन्होंने। तो इंटर स्पेसिफिक और इंटर जेनेरिक जो ये दोनों हाइब्रिड हैं, ये दोनों नेचर में पाए जाते हैं आज के टाइम पे, और ये सब कुछ हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक की मदद से बनाए जाते हैं। चलो देखते हैं कि कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो अब मैं सीधा आपको टेक्स्ट बुक के अंदर से स्टेप्स बताऊंगा। ये स्टेप्स आपको एग्जाम में थ्री मार्क्स के लिए आ सकते हैं, आप इसे टिक मार्क करते जाना और डिटेल में सुनोगे तो समझेगा, फिर आप हर एग्जाम में आंसर भी अपने से लिख पाओगे, क्योंकि ये टॉपिक ऐसे हैं जिनमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस ध्यान से सुनना है और एग्जाम में उतना ही लिखना है जितनी की जरूरत है। इस बात को ध्यान रखो। तो पहला टेक्निक है हमारा यहां पर कि कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। मतलब कि देखो मैं इसको शॉर्ट में पहले समझाता हूं कि आपको कोई एक नया प्लांट चाहिए और इस प्लांट से आपको नया प्लांट बनाना है, यानी Plant Breeding करनी है। तो आपको पता होना चाहिए ना कि मुझे कौन से वैरायटी का प्लांट बनाना है, उसके लिए आपको कौन से वैरायटी वाले प्लांट की जरूरत पड़ेगी, कैसे जीन की जरूरत पड़ेगी। तो पहले कलेक्शन करोगे, मतलब जब तुम किसी नए प्लांट को बनाओगे तो स्टेप्स क्या होगा, तो पहला स्टेप यही है कि पहले आप कलेक्शन करोगे। तो आ जाओ इसको खुद से अब आपको समझ जाएगा, मैंने शॉर्ट में बता दिया ना, तो अब आप इसको खुद समझ जाओगे। देखो, wild species and relative of the cultivated species having desired traits should be collected and preserved. मतलब कि जो भी एक डिफरेंट डिफरेंट तरीके की स्पेसीज होती हैं या जो स्पेसीज प्लांट की एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं, जिनके पास हमें जो ट्रेट चाहिए, जो हमें कैरेक्टर चाहिए, वो कैरेक्टर वाले प्लांट को हम प्रिजर्व कर लेते हैं अपने पास। The entire collection having all the diverse alleles यानी variations for all genes in a given crop is called germplasm और कलेक्शन। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मान लो तुमको एक नया प्लांट बनाना है और उस प्लांट के लिए तुम ना क्या करना शुरू कर दिया, हाइब्रिडाइजेशन करोगे आप। उसके लिए पहला स्टेप है वेरिएबिलिटी का कलेक्शन। तो तुम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट को कलेक्ट करोगे ना भाई, तुम्हें पहले खुद तो पता होना चाहिए कि दुनिया में कितने टाइप के आम के पेड़ अवेलेबल हैं। मान लो तुम्हें एक नया आम का पेड़ बनाना है तो पहले तुम्हें तो खुद पता होना चाहिए ना कि कितने कितने टाइप के आम के पेड़ अवेलेबल हैं, उनका ट्रेट यानी कि कैरेक्टर कैसा है, उनके अलिल कैसे हैं, मतलब कौन से कौन से वेरिएशन है।
और इनको आप कलेक्ट करोगे, पहले एक साइड में आप इनको कलेक्ट करोगे, बस इसी कलेक्शन को जर्मप्लाज्म कलेक्शन कहते हैं। बस इस चीज को आप ध्यान रख लो, ठीक है। इसी कलेक्शन को जर्मप्लाज्म, मतलब what is germplasm collection, तो मतलब ये होता है कि डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी वाले, अ, स्पेसीज के प्लांट को आप कलेक्ट करते हो, क्योंकि इन्हीं से स्टडी करके आप फिर नया प्लांट बनाओगे। समझा ना मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि आपको पहले पता रहेगा ना कि दुनिया में कौन से कौन से टाइप के भाई प्लांट अवेलेबल हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। Variations are useful in the selection, germplasm conservation can be done in the following ways. तो पहला एक इन सीटू और एक एक्स सीटू। इन सीटू का मतलब है कि जो फॉरेस्ट में, जंगल में ने-, नेचुरल रिजर्व होते हैं, वहां से कर लो कलेक्शन जा करके, नहीं क्या बगीचे होते हैं वहां पे जाओ, वहां से उठा लो जीन वगैरह, उनके, उनके प्लांट उठा लो, ठीक है। और एक्स सीटू मतलब it is done through botanical gardens, seed bank, मतलब नहीं क्या जो आपने देखा भी होगा अभी, जैसे कि मैं थाना कॉलेज में पढ़ाई की है मैंने ठाणे में, मतलब मुंबई में, तो वहां पर एक ऐसा, अ, पूरा गार्डन क्रिएट किया गया है, मतलब उसके ऊपर ग्रीन कलर के पूरे पर्दे लगाए गए हैं और अंदर बहुत सारे प्लांट रखे गए हैं। मतलब कि, अ, वहां पे ऐसा सिस्टम है कि प्लांट को रियल इन्वायरमेंट जैसा इन्वायरमेंट दिया जा रहा है। जो रेयर प्लांट होते हैं उनको जिंदा रखना है तो बाहर मर जाएंगे, तो उनको हम वो सुविधाएं देते हैं जिससे वो जिंदा रहे, वो सारा नेचुरल इन्वायरमेंट हम उसको प्रोवाइड करते हैं। ऐसा होता है बोटेनिकल गार्डन में। तुम कहीं से भी वेरिएशंस वाले प्लांट को उठा सकते हो, अपनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप तुम किसी गार्डन में चले जाओ, अगर आप तुम मुंबई में रहते हो तो तुम रानी बाग है वहां चले जाओ, या फिर संजय गांधी नेशनल पार्क में चले जाओ, तो यहां से तुम डिफरेंट डिफरेंट प्लांट का स्पेसीज को उठा सकते हो। जैसे कि मैंगो के बहुत से वहां प्लांट लगे हुए हैं, मैंगो के अलग-अलग टाइप के होते हैं, तो उन सारे स्पेसीज को उठा लो और उनकी स्टडी करो और फिर उनसे तुम उनका जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर दो और तुम्हें नया प्लांट मिल जाएगा। तो तुमने Plant Breeding कर दी। तो पहला स्टेप था कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। दूसरा था, दूसरा स्टेप है evaluation and selection of parent. अब तुमने बहुत से प्लांट तो उठा लिए भाई, तुमने बहुत से, मान लो मैंगो का तुम्हें नया प्लांट बनाना था, तुमने एक नए बहुत से प्लांट तो उठा लिए, अब तुम्हें यह सिलेक्ट करना है कि जो प्लांट तुम्हें चाहिए, जो कैरेक्टर उसके अंदर चाहिए इस नए प्लांट के अंदर, इसका आम कैसा होना चाहिए, वो तुम्हारे हाथ में है। हम इंसान के हाथ में होता है कि हम दुनिया में कैसे मैंगो बनाएंगे, ठीक है। जेनेटिक मॉडिफिकेशन साइंटिस्ट लोग कर देते हैं। तो तुम इतने बड़े कलेक्शन में से तुम डिसाइड करो कि पेरेंट कौन होगा, ये दोनों होंगे तो इन दोनों से ब्रीडिंग कर दो और बढ़िया सा नया प्लांट बनवा दो। तो ये मतलब इवैल्यूएशन करो और सिलेक्शन करो पेरेंट का। तो यही टॉपिक यहाँ पे थियरी लिखी हुई है कि it is an important and essential step. The collected germplasm is evaluated और स्क्रीन्ड, मतलब उसको ध्यान से हम स्टडी करते हैं to identify the plants with desirable characters. अब फॉर एग्जांपल के लिए बच्चों एक बात बताता हूं, जैसे कि मान लो ये प्लांट नंबर 1 है, प्लांट नंबर 2 है, प्लांट नंबर 3 है, प्लांट नंबर 4 है। तो प्लांट नंबर 2 बहुत मीठा आम देता है और प्लांट नंबर 3 बहुत बड़ा आम देता है, साइज इसका बहुत बड़ा है।
लेकिन जो ये प्लांट नंबर थ्री है इसका सिर्फ साइज बड़ा है, ये मीठा नहीं होता। और जो प्लांट नंबर टू है ये बहुत ज्यादा मीठा है लेकिन इसका साइज बहुत छोटा है। तो मुझे कैसा चाहिए कि एक ऐसा आम हो जो बहुत बड़ा भी हो और मीठा भी हो। तो मैं मीठा और साइज वाले का क्या करूंगा, मैं दोनों का जीन उठा करके और इसके अंदर चेंजेस कर दूंगा। तो जो आने वाली जनरेशन होगी वो ऐसा प्लांट होगा जो मीठा भी होगा और साइज भी बड़ी होगी, समझा ना। तो अब मुझे ये वाले पहले की और चौथे की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मुझे सिर्फ मीठा और साइज में बड़ा आम चाहिए था। तो मैं इन्हीं दोनों को पेरेंट सिलेक्ट करूंगा ना। तो मेरे डिजायरेबल कैरेक्टर के हिसाब से मैं सिलेक्शन करूंगा कि पेरेंट कौन बनेंगे। अब मुझे लंबा और मीठा चाहिए तो मैं वैसे ही मम्मी पापा चूज करूंगा कि लंबे मीठे वाले रहे। <laughs> कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो it is totally up to you कि तुम्हें क्या सिलेक्ट करना है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखो, यही चीज तो यहां पे दिया हुआ है। हाँ हाँ राजवर्धन, तुम उसे ग्रीन हाउस कह सकते हो, ठीक है, समझ में आया ना मैं, मैं जो बातें आपको बता रहा हूं। <laughs> हाँ तेजू, ठीक है, तो थोड़ा सा अपने तरीके से भी समझा करो, हर चीज को साइंस उसी में लगाते जाओगे तो फिर नहीं समझ में आएगा। तो वही चीज तो बता रहा हूं, तो ये बात आपको ध्यान रखना अच्छे से। चलो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। वही चीज जैसे कि अब हेल्दी भी होना चाहिए, विगरस और डिजायरेबल कॉम्प्लीमेंट्री फीचर्स उसके अंदर हो, मतलब मीठा और साइज में चाहिए तो वही, जो, जो चाहिए वही कर लेंगे बस, और कुछ नहीं। चलो तीसरा स्टेप है, अब हमने सिलेक्शन कर लिया, हमने कलेक्शन भी कर लिया जर्मप्लाज्म का, हमने सिलेक्शन भी कर लिया, अब हमारे हाथ में है, अब हम मेन स्टेप परफॉर्म करेंगे, दैट इज हाइब्रिडाइजेशन। चलो देखते हैं क्या होता है ये। तो पहले एक बार देख लो मेन टेक्निक है, अब इसको एक एक लाइन टू लाइन समझाऊंगा। The variety showing maximum desirable features is selected as a female recurrent parent. मतलब कि तुम्हें इतने सारे मैंगो थे, उन मैंगो के प्लांट को तुमने जो सिलेक्ट किया था, मतलब जर्मप्लाज्म कलेक्शन जो तुमने किया था, उनमें से तुमने इवेल्युएशन किया कि जो उनमें से हैं ये दोनों तुम्हारे पेरेंट बनेंगे, ये दोनों तुम्हारे पेरेंट बनेंगे, तुमने सिलेक्ट कर लिया। अब इन दोनों में भी जिसके पास ज्यादा रिकरेंट कैरेक्टर है, मतलब जिसमें सबसे ज्यादा डिजायरेबल कैरेक्टर है, उसको तुम क्या बताओगे, फीमेल बनाओगे कि वो फीमेल है, ठीक है, इस बात को ध्यान देना। And the other one as a male, और जिसके पास थोड़े कम कैरेक्टर होंगे उसको मेल बनाएंगे। वैसे भी फीमेल के पास ज्यादा ही नखरे होते हैं। <laughs> ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, मजाक कर रहा हूं यार। The pollen grain from the anther of a male parent are collected and then artificially dusted over the stigma. देखो अब हम साइंटिस्ट का काम है यहाँ पे, तो जो हमारे मेल के पास अब साइंटिस्टों का काम शुरू। तो मेल के पास जो पॉलन ग्रेन होता है, मेल के पास अब पॉलन ग्रेन रहेगा ना यार, तो जो भी यहां पे मेल के पास पॉलन ग्रेन रहेगा इसको हम खुद से निकालेंगे, वी एज अ साइंटिस्ट हम खुद निकालेंगे और इसको हम फीमेल के स्टिग्मा में डस्ट करेंगे, जानबूझ के डाल देंगे। मतलब, मतलब हमको इन्हीं दोनों का चाहिए ना, इन्हीं दोनों से हमें नया प्लांट चाहिए था ना भाई, है ना, हमें इन्हीं दोनों से नया प्लांट चाहिए ना, तो हम मेल का पॉलन ग्रेन निकालेंगे और फीमेल वाले में हम डाल देंगे, हमारे ऊपर ये हम खुद से करेंगे। देखो यहां लिखा, आप इस चीज को थोड़ा थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, क्लियर। अब उसके अंदर से पॉलिनेशन हो जाएगा, वो तो होना ही वाला है भाई, मेल का अगर पॉलन ग्रेन और स्टिग्मा में गया तो पॉलिनेशन तो होना ही है। तो अब यहां क्या मिलेगा, सीड मिलेगा, फ्रूट मिलेगा, वो चैप्टर वन में सीखा था, फॉर्मेशन हो जाएगा और इससे हमें एक हाइब्रिड जनरेशन मिल जाएगी। कितना आसान है हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक, बच्चों बोलो आसान है कि नहीं है हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक? अच्छा, इसको करने से पहले हम बैगिंग करते हैं, ट्रैपिंग करते हैं, मैस्कुलेशन करते हैं। मतलब कि सिंपल एक प्लांट लोगे तो उसको पहले सुरक्षित इन्वायरमेंट में रखोगे, फिर उसको एक मतलब कौन से एरिया का पॉलन ग्रेन निकालना है तो उसकी बैगिंग करोगे, फिर ट्रैपिंग करोगे, मतलब कट करके और उसके पॉलन ग्रेन निकालना, देन उसके बाद उसको ले जाके स्टिग्मा में डालना, इमेस्कुलेशन होता है उसे कहते हैं। तो ये सब करोगे ना, तो यही तो है हाइब्रिडाइजेशन। कितना आसान है ये, तुम भी कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा तुम्हें पहचानने आना चाहिए। आजकल के बच्चे यही नहीं जानते कि ये कौन सा पेड़ है। आम के पेड़ को इमली बताते हैं, इमली के पेड़ को आम बताते हैं, ये क्या हाइब्रिडाइजेशन करेंगे। <laughs> ठीक है, तो ये ध्यान रखो अच्छे से। चलो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी। चलो थोड़ा सा आ जाओ यहाँ पे, स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। तो देखो सबसे अब हम हाइब्रिडाइजेशन के स्टेप को सीखने जा रहे हैं। तो पहला स्टेप था कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी, मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्पेसीज वाले, जैसे मान, मान लो तुम्हें मैंगो नया चाहिए तो तुम नया नया मैंगो का पूरा कलेक्शन दुनिया से उठा लो जितने भी दुनिया में अवेलेबल है, इसे जर्म प्लाज्म कहते हैं। फिर तुम इवेल्युएट कर लो कि कौन सा अच्छा है पेरेंट, उसमें से पेरेंट सिलेक्ट कर लो, दो लोग ही पेरेंट बनेंगे, एक मेल फीमेल। जब पेरेंट का सिलेक्शन हो जाएगा डिफरेंट क्वालिटीज का, तो फिर सिलेक्ट करो कि कौन सा पेरेंट जो है वो ट्रू ब्रीडिंग कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं कि भाई कुछ भी ब्रीडिंग कर दिया और हमें कुछ भी मिल गया, तो ट्रू ब्रीडिंग कौन सा कर सकता है, चैप्टर थ्री में सीखा था। फिर हम उसमें से सिलेक्ट करेंगे कि मेल कौन बनेगा और फीमेल कौन बनेगा। कितना आसान है ना यार, देखो है ना। तो हम इस बेसिस पे सिलेक्ट कर लेंगे। अब हम जब हमने मेल फीमेल सिलेक्ट कर लिया तो हमने मेल वाले से क्या करेंगे, पॉलन ग्रेन सिलेक्ट करेंगे, उठाएंगे और फीमेल वाले में डालेंगे। तो देखो यहां पर रिमूवल ऑफ स्टमन। अब तुम पॉलन ग्रेन निकालने जा रहे हो, तुम्हें पता है ना कि चैप्टर वन में हमने सीखा था कि pollen grain male flowering plant के स्टमन में होता है।
तो स्टेमन में से हम उसको पहले स्टेमन को रिमूव करेंगे। This removal of stamen is nothing but the emasculation. तो ये थोड़ा याद करो। अब आप इसको भी याद नहीं करोगे फिर बोलोगे समझता नहीं तो कैसे काम चलेगा। तो what is emasculation? The removal of stamen from the male flowering plant for the female flowering plant. ठीक है, इस बात को ध्यान देना अच्छे से, तो थोड़ा सा ध्यान रखना अच्छे से, चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं तुम्हारे लिए। और भी आगे बढ़ते हैं। तो artificial cross pollination, artificial word बहुत जरूरी है क्योंकि हम इंसान इसका क्रॉस पॉलिनेशन करवाते हैं, तो हम खुद से पॉलन ग्रेन उठा के फीमेल को देते हैं, भाई ले तू लेगा कैसे नहीं, नहीं नहीं सॉरी, ले तू लेगी कैसे नहीं, तुझे लेना पड़ेगा। <laughs> मतलब हम कितने निर्दयी हैं यार। <laughs> देखो अगर यही हम इंसानों में कोई करवाए, कोई गुंडा आ जाए और एक मेल रहे एक फीमेल रहे, वो मेल को बोले नहीं तू अभी चल स्टार्ट कर, तो हाउ वियर्ड इट इज़, हम केस ठोक देंगे सुप्रीम कोर्ट में जाके। लेकिन वही चीज़ हम प्लांट के साथ करते हैं। किसी भी, अब मान लो कोई फीमेल प्लांट रहेगी, उसको नहीं पसंद किसी का पॉलन ग्रेन, तो भी हम ज़बरदस्ती डालते हैं, नहीं नहीं तू, तू ले, कैसे नहीं लेगी तू, तो हमें नया प्लांट चाहिए, देना पड़ेगा। <laughs> तू कैसे नहीं देगी, तेरे को ये पॉलन ग्रेन का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। तो कितनी गलत बात है ना यार। अरे यार हम मतलब बहुत बुरे लोग हैं यार, सीरियसली हम बहुत बड़ी क्रुअलिटी कर रहे हैं, हम बहुत बड़ा, बहुत गंदे लोग हैं हम लोग यार। हम प्लांट के साथ ऐसा करते हैं, ये दिन दहाड़े क्राइम है, हमें केस करना चाहिए, दिन दहाड़े क्राइम है ये, सीरियसली दिस इज दिन दहाड़े वाला क्राइम। <laughs> मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि यार ये दिन दहाड़े क्राइम कर रहे हैं हम लोग, हम प्लांट के ऊपर उनकी बहुत बड़ी बेइज्जती कर रहे हैं। वो, वो फीमेल प्लांट को नहीं चाहिए किसी का पॉलन ग्रेन, तो हम जबरदस्ती क्यों दे रहे हैं? उसको खुद से चाहिए रहेगा तो ले लेगा। अब मैं क्या बोल रहा हूँ ये तुम यार, तुम लोग थोड़ा ईयरफोन यूज किया करो, क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हो यार, अब नौवीं के बच्चे थोड़ी हो कि मैंने कुछ बोल दिया तो बोलोगे आ, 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 भैया ने क्या बोल दिया, अरे भाई अरे बाप रे। अरे थोड़ा बड़े हो गए हो, थोड़ा सब कुछ जानते हो तुम लोग, सब कुछ नहीं जानते हो कि क्या कैसी चीज़ें होती हैं, सब जानते हो तुम, बड़े होशियार हो। देखा था मैंने कैसे रिप्रोडक्शन के चैप्टर में दांत फाड़ फाड़ के हंस रहे थे, तो सब जानते हो। तो बस यहाँ नाटक करते हो, भैया क्या बोल रहे हो, ओ भैया ने ऐसा बोला, अरे रे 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 बहुत बड़ा पाप कर दिया। और जो तुम पाप करते हो, हापूस आम खाते हो, वो हापूस आम कैसे बनता है जानते हो? कितनी बड़ी तुमने क्राइम किया है। बेचारी फीमेल फ्लावर रही होगी, उसके ऊपर जानबूझ के पॉलन ग्रेन डाल दिया तुमने, उसको नहीं चाहिए रहेगा वो वाला पॉलन ग्रेन, तब, तब जाके हापूस पैदा हुआ है। <laughs> नाजायज हा हापूस है वो, ठीक है। <laughs> जबरदस्ती लाया गया है उसको, इसीलिए बहुत महंगा है। <laughs> चलो यार मजाक कर रहा हूँ, इट्स ओके, बट रियलिटी है कि नहीं? अच्छा तुम लोग एक बार फीलिंग के साथ सोचो, दिस इज रियलिटी।
अगर हम इंसानों में कोई ऐसा कहे कि ये मेल है ये फीमेल है और कोई गुंडा बोले मेल को चल ऐसा कर, तो ये तो क्राइम हो जाएगा, हम सुप्रीम कोर्ट में को केस ठोक देंगे। लेकिन वही काम हम साइंटिस्ट करते हैं। <laughs> कोई फीमेल फ्लावर रहेगी और उसके बाद हम पॉलन ग्रेन जानबूझ के उसके स्टिग्मा में डालते हैं, तो वो तो कंप्लेंट नहीं करती ना सुप्रीम कोर्ट ने ना ही और हाई कोर्ट में। <laughs> वो फिर बोलती अब मैं लाऊंगी डिजास्टर, खाओ हापुस आम तुम, जब बीमारी फैलाऊंगी तब समझ में आएगा। <laughs> चलो यार it's okay, पढ़ाई में ध्यान देते हैं, बट सच्चाई यही है। और कोई ना मेरे इस जोक से तुम्हें डेफिनेटली हाइब्रिडाइजेशन समझ गया होगा, बहुत अच्छी बात है। तो भाई हम यहाँ पे बैगिंग टैगिंग, बैगिंग मतलब कौन से एरिया का तुम्हें स्टिग्मा या स्टेमन निकालना है और फिर उसको टैग कर दो कि भाई ये इस एरिया में है, उसका नामकरण कर दो, लिख दो वहां पे कुछ तो जो एरिया रहेगा, जो भी लोकेशन रहेगा उसको इमेस्कुलेटेड फ्लावर में लिख दो। अब डेवलपमेंट होगा फ्रूट का और सीड का, और फर्स्ट फीलियल जनरेशन मिल जाती है, अभी अभी मैंने यहाँ पे समझा के दिया था। और लास्ट में इसी तरीके से सिलेक्शन होगा कि तुम्हारी एफ वन हाइब्रिड क्या है, फिर उसके बाद तुम्हारी एग्जैक्टली प्रोडक्टिविटी होगी, और फिर दुनिया में जाओ टेस्टिंग करो, रिलीज करो उस वैरायटी को, खाओ पियो मजे करो, मतलब रिलीज करो उस वैरायटी को दुनिया में, लॉन्च कर दो उस वैरायटी को। पहले ये ग्रीन हाउस के अंदर सब करते हैं। फर्स्ट फीलियल जनरेशन बन गई तो तुम पहले खा के चेक करो कि मैंगो अच्छा है, मैंगो अच्छा है तो दुनिया को खिलाएंगे अब। <laughs> तुम भी खाओ हम भी खाएं, वो प्लांट गया भाड़ में, कोई टेंशन ही नहीं है। तो ये सब सोचते हैं तुम लोग। चलो ठीक है, समझ गया। अब लास्ट के कुछ और टॉपिक देख लो उसी में हाइब्रिड। अब देखो सिलेक्शन टेस्टिंग समझ गया ना, वही है कि एफ वन हाइब्रिड जो भी मिला उसको टेस्ट करो कि वो सीरियसली डिजायरेबल कैरेक्टर वाला है कि नहीं है। मतलब कि देखो हमने पहले देखो पहला स्टेप क्या था कि हम किसी भी बॉटेनिकल गार्डन में गए और मान लो मुझे नया मैंगो का वैरायटी दुनिया में चाहिए जो अब तक है ही नहीं, तो मैं दुनिया के बहुत से मैंगो की वैरायटीज को चूज करूंगा और उसमें से मतलब अलग अलग वैरायटी वाले मैंगो, एक मीठा, एक लंबा, एक हापुस, एक और कोई है ना, जितने भी कोल्हापुरी मैंगो, जितने भी मैंगो होते हैं सारे मैंगो उठाऊंगा। अब मुझे कैसा चाहिए कि मुझे मीठा मैंगो और लंबा और बड़ा मैंगो चाहिए। तो मान लो ये वाला प्लांट मीठा मैंगो देता है लेकिन छोटा है, और ये मैंगो लंबा है और मोटा है, ठीक है <laughs> लंबा है और मोटा है। तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों को पेरेंट चूज कर लूंगा। तो पहले टोटल जर्म प्लाज्म इसे कहते हैं सिलेक्शन को, जो तुमने सिलेक्शन किया था। तो टोटल जर्म प्लाज्म में से तुमने पेरेंट का सिलेक्शन किया, तो ये दोनों तुम्हारे पेरेंट हैं। अब पेरेंट में भी कौन मेल है कौन फीमेल है, अब उसका सिलेक्शन करो। तो जिसके पास ज्यादा कैरेक्टर्स होंगे, ज्यादा शोवी होगा, जो ज्यादा रिप्रेजेंट करता है खुद को, वो फीमेल है। जो नहीं करता, जो नॉर्मल साधारण रहता है, वो मेल है। तुमने हमें भी देखा होगा, लड़कियां अधिक मेकअप करती हैं, हम कभी ज्यादा मेकअप करते हैं फिर भी हम ज्यादा अच्छे दिखते हैं, लेकिन लड़कियां 500 किलो का मेकअप लगाती हैं फिर भी वैसी दिखती हैं। दो मिनट मुंह क्या धो लो, काम पच्चीस हो जाता है, ठीक है। तो जो ज्यादा कैरेक्टर दिखाता है वो फीमेल, जो ज्यादा नहीं दिखाता वो मेल। अब जो मेल फीमेल मिल गए तो अब मेल का पॉलन ग्रेन उठाओ, उसकी बैगिंग टैगिंग करो, इमेस्कुलेशन करो और बस उसका पॉलन ग्रेन उठा के और फीमेल में डाल दो।
अब उसमें से फर्स्ट फीलियल जनरेशन निकलेगी, उसी फर्स्ट फीलियल जनरेशन की अब क्या करो, टेस्टिंग कर लो। यहां लिख देता हूं भाई अच्छे से, आ जाओ देखो रेड में, टेस्टिंग कर लो, खा पी के देख लो अच्छे से कि दुनिया में लॉन्च करने लायक है कि नहीं है। जो तुम्हें चाहिए था मीठा और लंबा आम, वो तुम्हें डिजायरेबल कैरेक्टर तुम्हें मिला कि नहीं मिला? मिला तो कर, आ, लॉन्च करो दुनिया में, नहीं मिला तो फिर एक बार और ट्राई करो। तो बस यही रियलिटी है। समझ में आया ना hybridization? What is plant breeding बच्चों, सबको समझा? एनीबडी, किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट है? बहुत मजा आएगा इस चैप्टर में, बहुत अच्छी अच्छी चीजें भी दी हुई हैं क्योंकि प्रैक्टिकल नॉलेज है। तो टेस्टिंग किया, अब रिलीज कर दो। कमर्शियलाइजेशन मतलब कि दुनिया में बिजनेस करो इसका, है ना। नए नए कल्टीवेटर्स को बुलाओ, फार्मर्स को दो, क्वालिटी रेजिस्टेंस और इनिशियल तरीके से इसके फर्टिलाइजर्स इसके लिए बनाओ, वाटर कंडीशन कितनी चाहिए होगी वो बताओ, क्योंकि अब ये तुमने जिंदगी में नए प्लांट का निर्माण किया है ना, तो उसको कितना वाटर चाहिए, कौन सी खाद चाहिए, कौन सा फर्टिलाइजर चाहिए, सब उसको देना शुरू करो, है ना। और उसको बढ़िया अच्छे से सबको सिस्टम दो, तब तुम्हें। और इफी मैंने तो उसे मैंगो का एग्जाम्पल दिया था, इसी तरह से राइस का, वीट का, शुगर केन का, मिलेट्स का, और ऐसे दुनिया में कितने सारे प्लांट हैं, सबका डेवलपमेंट किया गया है। You will not believe till 1961 Bharat देश के अंदर ग्रीन रिवॉल्यूशन हो गया, एंड यही Plant Breeding का मेन रीजन था ग्रीन रिवॉल्यूशन का बच्चों। ये बात you will not believe. Emasculation का मतलब होता है कि जो स्टमेन है उसको तुम ब्रेक करो और उसमें से पॉलन ग्रेन को निकालो, किसके लिए? फीमेल फ्लावरिंग प्लांट में डालने के लिए। This is called emasculation, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। तो ये मिलेट्स मतलब दाल वगैरह जो होती है, तो इन सब में ग्रीन रिवॉल्यूशन मतलब इन्हीं नए नए प्लांट के अंदर हमने नई नई वैरायटीज लेके आए, इसी तरह से हमने लेके आया, ठीक है। तो इसे कहते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन, जिस वजह से भारत देश में पेट भर के खाना हुआ। बहुत बढ़िया तेजू, डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग, बहुत अच्छा तुमने नाम बताया, बहुत ही बढ़िया, तुम बहुत होशियार लड़की हो। चलो तो बातें क्लियर हो गई एवरीवन। रामेश्वर शेलके कहते हैं कि सीटी की बैच कब आएगी। हाँ, इस चीज़ के ऊपर मैं थोड़ा सा एक खुलासा कर दूं कि सीटी की बैच कब आएगी, ये बातें ज़्यादा जरूरी है जाननी। आजा बेटा, मैं तुम्हें बताता हूँ कि सीटी की बैच कब आएगी। देखो बच्चों, सबसे पहली बात मैं तुमको एक बात बताता हूँ कि जो तुम्हारा बोर्ड एग्ज़ाम है, बोर्ड एग्जामिनेशन है, जो मैं कहने जा रहा हूँ थोड़ा ध्यान से हर बच्चा सुन ले। बोर्ड एग्ज़ाम जो है, बोर्ड एग्ज़ाम में मिनिमम 60% चाहिए होता है, तब जाके तुम एम एच टी सी टी के अंदर एलिजिबल हो। पहली बात, अगर तुम्हारे बोर्ड एग्ज़ाम में मिनिमम 70% आएगा तभी जाके तुम नीट का पेपर दे पाओगे, तभी जाके तुम जेई का पेपर दे पाओगे। पहली बात ध्यान रखना। दूसरी बात, चलो तीसरी बात बताता हूं कि जो बच्चे अभी से कह रहे हैं कि एम एच टी सी टी कब लॉन्च करोगे, कब आएगा, कब आएगा, कब आएगा, उन सारे प्यारे बच्चों को बता दूं कि अपने महाराष्ट्र के अंदर इस वक्त 80% ऐसे बच्चे हैं जिनका बोर्ड का पढ़ के नहीं हुआ है, जिनके अब तक ढंग से चार चैप्टर भी पढ़ के नहीं हुए हैं, जो बोर्ड एग्जाम में अभी 40% लाने की औकात नहीं रखते हैं, और वो बच्चे एमएसटी सीटी भला कैसे क्रैक करेंगे। तो एमएसटी सीटी की पढ़ाई सही मायने में कब की जाती है? जब बच्चों अप्रैल महीना के शुरुआत होती है, जैसे कि अप्रैल महीना 2022 जब आया था, तब तुम्हें MST CET as well as class twelfth की प्रिपरेशन दोनों साथ में करनी चाहिए थी। जो लड़का टॉप करता है वो उसका यही प्लानिंग होता है, और वो लड़का class 12th और एमएसटी सीटी को दोनों को अक्टूबर महीने के लास्ट तक पढ़ाई करता है। फिर वो लड़का क्या करता है कि class 12th जैसे अक्टूबर लास्ट आता है तो एमएसटी सीटी और class 12 दोनों पढ़ रहा था साथ साथ में। आप बोलोगे भैया दोनों अलग है, अरे भाई class 12th का ही सिलेबस एमएसटी सीटी में चाहिए रहता है, बस class 12th जो है उसका पूरा सिलेबस का एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी होती है फॉर एमएसटी सीटी, बस इतना ही होता है। तो एग्जैक्टली होता क्या है, जैसे ही अक्टूबर लास्ट खत्म, नवंबर चालू, तो वो एमएसटी सीटी की पढ़ाई कर देता है बंद, और उसे करना पड़ता है class 12th की पढ़ाई ऑन, क्योंकि अब बोर्ड एग्जाम को सिर्फ तीन महीने बचते हैं। तो तीन महीने अगर ढंग से बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं करेगा तो वो लड़का फेल हो जाएगा, क्योंकि बोर्ड एग्जाम चिंदी नहीं, जितना आसान समझते हो उतना आसान बोर्ड एग्जाम होता नहीं है, क्योंकि तुमको तुम्हारी औकात तुम्हें सेमेस्टर से पता चल गई होगी। जब तुम सेमेस्टर में नहीं फोड़ पाए तो समझ जाओ कि बोर्ड एग्जाम कितना डेंजर होगा, और इस बार सौ परसेंट पूरा सिलेबस होगा, तो, तो थोड़ा सोच के रखना अच्छे से। तो ये बातें आप ध्यान रखो अच्छे से, तो ये बातें थोड़ा सा आपको अच्छे से डिटेल में समझ के रखनी पड़ेगी। क्लियर? तो इसका मतलब ये है कि नवंबर का महीना, दिसंबर का महीना और जैन का महीना जो बच्चा सीटी की प्रिपरेशन करेगा उसका बोर्ड में वाट लगने वाली है, that's it. क्योंकि ये तीन महीने ऐसे महीने हैं जो तुम्हारे बोर्ड में चार चांद लगाते हैं, और अगर तुमने बोर्ड की प्रिपरेशन जो करते हो वही सेम सिलेबस एमएसटी सीटी का है, हंड्रेड परसेंट सेम सिलेबस है, बस फर्क इतना है कि बोर्ड में थियरीज लिखनी होती है। तो जरा तुम खुद बताओ, जब तुम थियरीज की एक एक लाइन पढ़ लोगे, एक एक लाइन समझ लोगे, तो तुम एमसीक्यू में तो वही लाइनें तो आती हैं, तो वही लाइनें तुम एग्जाम में नहीं कर पाओगे, तो एमसीक्यू तुम ऑलरेडी फोड़ दोगे, मतलब एमएसटी सीटी तुम्हारी बहुत अच्छी जाने वाली है। तो बोर्ड में ध्यान दो टिल जनवरी, और जैसे ही तुम्हारा बोर्ड एग्जाम होगा तब स्टार्ट करेंगे एमएसटी सीटी की प्रिपरेशन। समझ में आया? तो अभी एमएसटी सीटी के चक्कर में अगर पढ़ोगे तो बोर्ड भी अच्छा नहीं जाएगा और सीटी भी अच्छी नहीं जाएगी। तुम्हारे ट्यूशन वगैरह में जाते रहोगे तो उनका तो काम पैसा कमाना है, वो तुम्हें वही स्ट्रेटजी बताएंगे जो उन जि, जिससे उनका फायदा होता है।
वो तो वही उसको प्रूफ कर देंगे कि यही सही है। बट तुम खुद का दिमाग लगाना कि टाइम के हिसाब से अगर तुम बोर्ड की प्रिपरेशन नहीं करोगे तुम एमएसटी सीईटी कैसे क्रैक कर सकते हो। तो इस चीज को थोड़ा सा तुम ध्यान रखो, थोड़ा सा माइंड में अपने बिठा के रखो, ठीक है। इसीलिए मैं तो भाई MHT CET after your board exam शुरू करूंगा, दो महीने में धमाका करेंगे। अभी मैं जी जान लगा दूंगा बोर्ड के लिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम के लिए मैं पूरा डिटेल में तुम्हें पढ़ा के देने वाला हूं। बोर्ड एग्जाम में एकदम धमाका, एकदम डिटेल में इतना अच्छे से बोर्ड क्लियर करवा दूंगा तुम्हारा। वैसे भी हम ही हम वन शॉट लाएंगे दिसंबर में, हम फिर उसके बाद मैराथन लाएंगे, महा मैराथन लाएंगे। तो ये तो हमारा एनआई फेमस है इन चार इन सारी चीज़ों के लिए। वन शॉट, महा मैराथन लेक्चर्स, इन सब में NEW INDIAN ERA को कोई तोड़ नहीं सकता, कोई फोड़ नहीं सकता। जब हम उतरते हैं तो धमाका होता है पूरे महाराष्ट्र में, हर बच्चा बच्चा पढ़ना शुरू करता है, रिवीजन करना शुरू करता है, एकदम फुल ऑन फायर, ठीक है। और उसके बाद एप्लीकेशन भी आ रहा है अपना अभी, तब तो फिर हम एमएसटी सीईटी लॉन्च करेंगे। काहे सबर, थोड़ा सा टेंशन मत लो यार, बस बोर्ड का थियरी का प्रिपरेशन ढंग से करो, थियरी आएगी सब आएगा। चलो लाइक कर दो इसी बात पे एक सेशन को, आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे इंडियन हाइब्रिड क्रॉप्स के बारे में। तो पहला पॉइंट है वीट एंड राइस। अब भारत देश के अंदर हमने कौन सा कौन सा इसी तरीके से हाइब्रिड क्रॉप्स बनाया हाइब्रिडाइजेशन करके। तो 1960 यानी 1960s के टाइम पे वीट मतलब गेहूं और राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ ट्रेमेंडसली। ये पूरा थियोरेटिकल टॉपिक है, ग्रीन रिवॉल्यूशन की हम बात कर रहे हैं। आपको इससे सीखने, बच्चों देखो आप ना साइंस के बच्चे हो, आप सिर्फ चावल गेहूं खाना जानते हो, आपको यही नहीं पता कि गेहूं की कितनी वैरायटी होती है। तुमने कभी गांव में देखा है कि हमारे मम्मी पापा गेहूं को देख के बता देते हैं कि ये कौन सा गेहूं है, मतलब ये कौन सा गेहूं का टाइप है, मतलब वो बता देंगे कि ये सोनालिका है, कि ये कल्याण सोना है, कि ये कौन सा गेहूं का टाइप है। कभी तुम बता सकते हो? मैं सच कहूं मैं खुद नहीं बता सकता, मुझे मुझे खुद नहीं आता। मैं मजाक में झूठ नहीं कहता कभी भी, मैं खुद नहीं जानता हूं। लेकिन तुमने देखा रहेगा ना गांव में कैसे बताते ये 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 वाला गेहूं है, ये वाला गेहूं है, ये वाला ये गेहूं है, ये वाला ये गेहूं है, सब बता देते हैं, लेकिन हम खुद नहीं जानते हैं। तो यही चीज होता है कि किसान सब जानते हैं। तो 1960s में वीट और राइस का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हुआ जब नॉर्मन ई बोरलॉग ने डेवलप किया semi dwarf varieties of wheat, मतलब कि गेहूं का हाइब्रिडाइजेशन किया जिससे चपाती बनती है। तो गेहूं के बहुत से टाइप बने, जैसे सोनालिका, कल्याण सोना, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हाइब्रिड वैरायटीज हैं। अब देखो गाइस कैसा होता है कि चाहे वो उत्तर प्रदेश रहे, चाहे बिहार रहे, चाहे मध्य प्रदेश रहे, चाहे कल्याण ये हरियाणा रहे, चाहे पंजाब रहे, चाहे राजस्थान रहे, चाहे महाराष्ट्र रहे, हर जगह अलग अलग रीजन है, तो अलग अलग एरिया में अलग अलग नाम बोलते हैं। लेकिन दुनिया में सोनालिका और कल्याण सोना यही नाम जाने जाते हैं।
ये बात ध्यान रखना वीट के लिए। बाकी तुम्हारे एरिया में किसी भी, किसी भी वीट को अलग बोलते होंगे। उसी तरीके से राइस की और भी वैरायटीज हैं जिसको जो इंटर, अब राइस पूरी दुनिया खाती है, एक टाइम पे चपाती बहुत कम लोग खाएंगे, बट राइस चावल के बिना पूरा विश्व नहीं रह सकता। चावल चाहे तुम कितने भी बड़े नॉन वेजिटेरियन हो, बोलोगे मैं रोज मटन खाऊंगा, लेकिन सिर्फ मटन नहीं खा सकते हो ना, उसके साथ चावल वीवल तो कुछ खाते ही रहोगे। अब मैं तो जानता नहीं क्या खाते हो, बट चावल के बिना जिंदगी अधूरी है, मर जाओगे, ठीक है। तो इसमें बहुत से अलग अलग वैरायटी, जैसे Taichung native one from Taiwan का वैरायटी है ये। ऐसे ही जया पद्मा रत्ना है ना, ये भी तीन वैरायटीज है, बेटर यील्डिंग देती है, सेमी डॉर्फ वैरायटी है हमारे चावल की। तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा, क्लियर। थोड़ा सा ये तीनों एग्जाम में एमसीक्यू में आता है, इसलिए मैंने इसके नाम बता दिए, जया पद्मा और रत्ना। वो एक नहीं क्या निरमा का प्रचार आता है, जया पद्मा और सुषमा सबकी पसंद निरमा <laughs> जया <laughs> ठीक है, तो ये थोड़ा सा याद रखो, जया पद्मा सुषमा सबकी पसंद निरमा <laughs> ठीक है, तो इस चीज को थोड़ा ध्यान रखो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बात करते हैं शुगर केन की। तो शुगर केन आय है मिठाई, मीठी चीजें हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे। तो शुगर केन का scientific name basically saccharum barberi है, सैकरम बारबेरी। ये बेसिकली नॉर्थ इंडिया में बहुत ज्यादा ये वैरायटी पाई जाती है। देखो अब तुम बोलोगे कि भैया महाराष्ट्र में भी बहुत अच्छा, अच्छा शुगर होता है, ऐसे तो साउथ इंडिया में भी होता है। मैं देखता हूं कि मुंबई में जब देखो तो गन्ने का जूस हमेशा मिलता है, हमेशा गन्ने का जूस मिलता है। महाराष्ट्र में बहुत ज्यादा शुगर केन का प्रोडक्शन होता है, लेकिन अलग अलग वैरायटी का। अब सैकरम बारबेरी जो है ये नॉर्थ इंडिया में बहुत ज्यादा होता है, साउथ में नहीं होता, ना ही महाराष्ट्र में। उसी तरीके से जो सैकरम ऑफिसिनैरम है ये सिर्फ साउथ इंडिया में होता है। तो ये सब जनरल नॉलेज है, इसको पढ़ते जाओ। ऐसे ही सैकरम ऑफिसिनैरम जो है ये बहुत थिकर स्टेम वाला होता है, मतलब मोटा गन्ना है ये, इसमें ज्यादा शुगर कंटेंट होता है, ये साउथ इंडिया में पाया जाता है। लेकिन जो नॉर्थ इंडिया का शुगर केन है ये लकड़बग्घे जैसा, पतली लकड़ी जैसा होता है, ठीक है। तो ये नॉर्थ इंडिया का है। तो यही सेम चीज अपने नॉर्थ इंडिया में ग्रो नहीं कर पाई, मतलब उत्तर प्रदेश बिहार साइड में ये ज्यादा नहीं होता, ना ही उत्तराखंड में होता है, ना पंजाब, ना हरियाणा में होता है। लेकिन यही चीज साउथ इंडिया में बहुत ज्यादा होती है। तो कितनी अच्छी बात है, कहीं भी हो अपने ही देश में हो रहा है। तो these two varieties are crossed to get the desirable qualities of both. अब देखो जो सैकरम बारबेरी है ये नॉर्थ इंडिया में ज्यादा होता है और सैकरम ऑफिसिनैरम ये साउथ इंडिया में ज्यादा होता है। लोगों ने क्या किया, सैकरम ऑफिसिनैरम में ज्यादा शुगर कंटेंट है, जो साउथ इंडिया में होता है इसमें ज्यादा शुगर कंटेंट है, ज्यादा जूस निकलता है।
इसीलिए साउथ इंडियन <laughs> बहुत शुगर केन पीते हैं, ठीक है। <laughs> तो जूस पीते हैं यार, शुगर केन थोड़ी पियेंगे। तो सैकरम ऑफिसिनेरम बहुत थिकर और स्टेम वाला है, मतलब समझ जाओ। तो लोगों ने इसको साउथ नॉर्थ इंडिया में उगाने की कोशिश की, लेकिन ये हुआ ही नहीं वहां पे, वहां पे इन्वायरमेंट उसको नहीं मिला। तो अब साइंटिस्ट यहां पे फिर से इंटरफेयर करते हैं, बीच में आते हैं और उन्होंने दोनों वैरायटीज का क्रॉस कर दिया। इनको सिर्फ यही करने आता है, जबरदस्ती क्राइम करते हैं प्लांट के साथ, प्लांट के साथ सरेआम अत्याचार करना इनका काम है कि तू साउथ इंडिया में होती है तुझे नॉर्थ इंडिया में भी लाएंगे, तू सिर्फ उनको जूस पिलाती है, नॉर्थ इंडिया में भी आगे जूस पिलाओ। <laughs> क्रॉस कर देंगे, दोनों को मिला देंगे, चेन्नई और कश्मीर को दोनों को मिला देंगे, कश्मीर से कन्याकुमारी <laughs> दोनों मिला देंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, डिजायरेबल क्वालिटीज दोनों की हमें मिल जाती है। तो हाई शुगर कंटेंट भी मिलता है और थिकर स्टेम भी मिलता है, और ability to grow in North India तो ये भी मिलता है। तो ये CO four one nine, four two one, four five three ये नाम है शुगर केन के, ये सब ध्यान रखना, कोयम्बटूर और तमिलनाडु में होता है। तो ये बहुत अच्छी चीज है, मतलब हमें जो चीजें मिली ये टेक्निक बहुत ही अच्छी टेक्निक है, ठीक है, इस बात को ध्यान देना अच्छे से। क्लियर हो गई सारी बातें? चलो, बहुत ही मजेदार चैप्टर है, मतलब अच्छा लगता है सुन के, यही है हाइब्रिडाइजेशन। अब बात करते हैं मिलेट्स की, मतलब कि वही जो ज्वार बाजरा है उसी की बात कर रहे हैं। तो अब हाइब्रिड मेज को गंगा तीन कहते हैं और ज्वार को सीओ ट्वेल्व, बाजरा को निफड़, जो भी है पढ़ लो यार, ठीक है। Have been successfully developed in India. Bharat देश में तीन चीजें पाई जाती हैं मिलेट्स की। These varieties are high yielding and resistant to water stress, मतलब पानी नहीं भी रहेगा तो भी उगा दो अच्छे से, कोई समस्या की बात नहीं है। आगे बात करेंगे plant breeding for disease resistance. तो फंगाई, बैक्टीरिया, वायरसेस, अभी जैसे फंगाई है तो कौन से कौन से प्लांट डिसीजेस फंगाई की वजह से हो सकते हैं, फंजाई जो है, तो ब्राउन रस्ट है, रेड रॉट है एंड लेट ब्लाइट है, ये सब आप खुद से पढ़ लो, इसमें कोई समझाने की जो है बीमारी का नाम दिया है, बुखार, सर्दी, खांसी जैसे इंसान को होती है वैसे ही इन प्लांट को भी होती है, बस और क्या चाहिए, ठीक है। नहीं समझ रहे मैं क्या कह रहा हूं, ध्यान रखो बस इतना। मतलब जैसे कि वायरसेस के जैसे टोबैको मोसैक वायरस है, नाम याद रख लो। बैक्टीरिया है तो ब्लैक रॉट फॉर क्रोसिफर्स याद कर लो। पोटैटो में लेट ब्लाइट नाम की बीमारी, रेड रॉट शुगर केन में होता है। नहीं क्या कोई कोई देखो शुगर केन लाल लाल रहता है, बहुत जड़ होता है, उसको खाओगे ना तो उधर से वहां से जूस निकलता ही नहीं है। नहीं क्या वो शुगर केन में रेड रेड पूरा हो जाता है। जो जहां जहां पे शुगर केन व्हाइट रहता है, जहां पे शुगर केन व्हाइट रहता है वहां से जूस निकलता है, लेकिन जहां रेड होता है वहां से कितना भी खाओ उसमें से जूस ही नहीं रहता उस एरिया में, तो उसे रेड रॉट बीमारी कहते हैं। तो ये सब फंगाई की वजह से होता है, तो ये सब ध्यान रखो अच्छे से। आगे बढ़ते ये भी थोड़ा पढ़ लो कि वीट गेहूं में वैरायटी हिमगिरी है और उसके अंदर लीफ और स्ट्रिप रस्ट हिलबंट नाम की बीमारी हो जाती है।
ब्रासिका एक क्रॉप का नाम है जिसकी वैरायटी पूसा स्वर्णिम इंडिया में पाई जाती है और इसमें व्हाइट रस्ट लग जाता है। कॉलीफ्लावर में इसका वैरायटी पूसा सुब्रा और इसके अंदर बीमारी ब्लैक रॉट। तुमने देखा होगा कॉलीफ्लावर के अंदर काला काला ऊपर नहीं क्या ऐसा कुछ झाग टाइप का लग जाता है, वो तुमने सब्जी भाजी के मंडी में जाओगे दुकान में तब समझेगा। चिल्ली की बात करें जैसे कि अपना मिर्ची, ये पूसा सदाबहार है जो, तो इसके अंदर chilli mosaic virus, tobacco mosaic virus, ये सब लग जाता है। तो सब बीमारियां हैं, प्लांट को भी नहीं बचाया वायरस बैक्टीरिया ने। अब बात करते हैं म्यूटेशन या ब्रीडिंग की, म्यूटेशनल ब्रीडिंग की बात करेंगे। तो चलो प्राशु बाय, हाँ हाँ बाय यार, आज गलती नहीं होगी। तो bye bye, tata, take care. <laughs> चलो ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। सीनियर लेकिन मेंडेल अच्छे थे। हाँ बाबा सब अच्छे ही हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। प्रदीप कहता है ऐप कब लॉन्च होगा? जब होना होगा हो जाएगा, तुमको समस्या है। <clears throat> चलो ठीक है, याद करते रहो। अरे गणपति बप्पा मोरया बोल रहा है। <laughs> Chaitu official is saying 700K is loading. Yes यार लोडिंग, तुम लोग इसको लोड करा दो जल्दी, ठीक है। <laughs> अरे सही में बाय बोल रहे हो? अरे मतलब हाँ ठीक है, हो गया, एक बार बाय बोल दिया तो हजार बार क्या करना है बोल के। मैं सुन लिया हूँ, मैं पढ़ लिया हूँ। बच्चे बड़े उत्साहित हो रहे हैं जानने के लिए कि किसको हाय बाय बोला जा रहा है। Sudden changes in heredity, yes Praju. नाम क्या बोलते? अरे एंथनी इसको पढ़ाई बोलते, पढ़ाई में ध्यान दो, ठीक है। प्राशु सर की कसम बहुत अच्छा सिखाते हो। नहीं नहीं चढ़ा लो तुम, चढ़ा लो, कोई एक ही इंसान प्राशु कह सकता है, सब मत कहो यार, <laughs> झगड़ा हो जाएगा, तुम झगड़ा करवा दो। चलो ठीक है, कोई ना, let's begin with the topic. Mutational breeding की बात करते हैं। <laughs> नहीं मतलब यार <laughs> पढ़ाई लिखाई छोड़ के तुम लोग ये सब में ध्यान दो, ठीक है। <laughs> अरे सबके सब प्राशु प्राशु चिल्लाने लगे। चलो ठीक है, क्या है, ओके ध्यान दो अच्छे से। हाँ यार तुम सब का भी हक है, तुम सब भी कह लो, अभी क्या ही कर सकते हैं, ठीक है चलो। <laughs> ओके हम्म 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 ये देखो सामने से प्रपोज विपोज मार रहे हैं पब्लिक। अभी थोड़ा ध्यान देते हैं पढ़ाई में, आ, ऐसा कुछ भी मत करो यार, मतलब अच्छा नहीं लगता है। लोग कहेंगे तो देखेंगे, क्या कहेंगे कि इनके यहाँ इनके लेक्चर में जाओ तो कमेंट बॉक्स में सिर्फ लव you heart दिखता है और कुछ नहीं दिखता है। मतलब कौन है जो इनसे पढ़ने आता है? पढ़ने आता है कि आ, ये सब मतलब बस <laughs> टीचर पे अधिक ध्यान रहता है, वो क्या पढ़ाता है उस पर ध्यान नहीं रहता है। तो <laughs> कोई देखेगा तो क्या कहेगा यार, मतलब मान लो कोई सीनियर फैकल्टी या किसी कॉलेज का बंदा या कोई कॉलेज का प्रोफेशनल इंसान आएगा और मान लो मेरे लेक्चर में आके चैट मेरी देख रहा है तो कहेगा यहाँ चल क्या रहा है, ये लड़का पढ़ाने में ध्यान दे रहा है और इनकी पब्लिक इस पे ध्यान दे रही है, मतलब ये तो बहुत गजब है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए, वरना वो क्या कहेगा, मतलब वो क्या कहेगा यार, जस्ट इमेजिन, जब मैं खुद नहीं कह पा रहा हूँ कि वो क्या कहेगा। <laughs> वो रेड हार्ट देख के उसको टेंशन हार्ट अटैक मार देगा उसको। <laughs> अभी मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो थोड़ा सा पढ़ा करो यार तुम लोग, क्या करो, थोड़ा मेरी भी भावनाओं को समझा करो, पढ़ाई वढ़ाई में ध्यान दिया करो, कोई देखेगा तो क्या कहेगा, मतलब समझ जाओ अब आगे क्या कहना। अम, बाकी thank you so much for your love and support. <laughs> चलो अभी आज हम म्यूटेशन ब्रीडिंग की बात करते हैं। तो क्लास टेंथ के अंदर हमने पढ़ा था, class tenth chapter number, uh, science two के अंदर, साइंस टू के अंदर चैप्टर नंबर वन में हमने पढ़ा था कि what is the meaning of mutation. Mutation का मतलब होता है sudden changes occurring in gene, sudden changes occurring in gene, मतलब जीन के अंदर अचानक से कोई चेंजेस हो जाना। हमने क्लास ट्वेल्थ चैप्टर नंबर फोर के अंदर भी म्यूटेशन के बारे में पढ़ा था। मतलब म्यूटेशन एक heritable changes in the genotype, that is gene. ये नेचुरली होता है, मतलब हमारे हाथ में नहीं कि चलो मैं म्यूटेशन करवा देता हूं, मैं पकड़ूंगा इस प्लांट को, इस प्लांट को, चल भाई अपने आप हो जाए, ऐसे नहीं है, हमें करवा के देते हैं हम। तो चलो देखते हैं कि कौन से कौन से ऐसे केमिकल्स है जो इंड्यूस करवाते हैं इस एप्लीकेशन को। तो पहला है नेचुरल या फिजिकल म्यूटाजेंस, जहां पे हम high concentration of carbon dioxide या फिर एक्स रेज या यूवी रेज का इस्तेमाल करके प्लांट के अंदर हम म्यूटेशन करवा देते हैं, ठीक है। दूसरा है केमिकल म्यूटाजेंस, जो म्यूटेशन करवाते हैं, तो नाइट्रस एसिड, फिर है एक इथाइल मिथाइल सल्फोनेट, याद कर लो ईएमएस एग्जाम में एमसीक्यू में आता है, मास्टर्ड गैस होती है और एक कॉल्सिसिन होता है, तो इसको भी याद कर लेना अच्छे से। बस बाकी कुछ याद ही नहीं करना है, बाकी तो सब वैरायटी दिया हुआ है कि सीडलिंग्स और seeds are eradicated, CO sixty, UV bulbs, X-rays, machines, क्या ये सब बताऊं, ये तो जीके है, ये तो कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। हाँ एक और थोड़ा बहुत देख लो, एक पेस्ट है जगन्नाथ वैरायटी ऑफ राइस। आप सबको पता है कभी भी ओडिशा जाओ और वहां राइस ना खाओ तो क्या ही मतलब है, जगन्नाथ का चावल नहीं खाया तो क्या खाया। तो वहां पर ये थोड़ा टाइप है, इसको भी ध्यान रखना। वहां पर भी एक ये रेसिस्टेंट वैरायटी है जो डिसीजेस को खत्म करने में हेल्प करता है। और भी वीट के भी वहां पे वैरायटी, कॉटन की एक वैरायटी है इंदौर टू, फिर ऐसे ही कैबेज की एक वैरायटी है रेगिना टू। तो ऐसे नाम याद कर लो, अब तुम लोग खुद होशियार हो, क्या नाम बताऊं मैं, ये तुमसे अधिक तो ये चैप्टर तुम्हारे मम्मी पापा जानते होंगे। वीट की वैरायटी बोलोगे तो हजार बता देंगे, चावल कितने टाइप का होता है मम्मी हजार बार बता देंगे, हम नहीं जानते ये चीज, हमारी मम्मी इसको बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। चलो नेक्स्ट टॉपिक है plant breeding for developing a resistant to insect pest.
मतलब कि ऐसे प्लांट को बनाओ जिसको बीमारी हो तो भी कोई असर नहीं होना चाहिए। मतलब एक रेसिस्टेंट इंसेक्ट पेस्ट ऐसा क्रिएट करो, अगर देते भी हो तो वो प्लांट को कोई बीमारी नहीं पहुंचनी चाहिए। तो जैसे कि जो इंसेक्ट होती हैं ये हर्बीवोरस होते हैं। अब देखो एक बात बताता हूं, जो हम देखो इंसान, मतलब देखो जो अच्छा बंदा है वो दूसरे को नहीं मार के खाता है। अब तुम अपने से रिलेट मत करना, मैं कीड़े मकोड़े की बात कर रहा हूं, तुम कीड़े मकोड़े नहीं हो, वरना तुम अभी आंदोलन चालू कर दोगे, बोलोगे प्रशांत भाई ने हमको बोल दिया। अरे तुमको नहीं बोल रहा हूं मैं, मैं कीड़े मकोड़े की बात कर रहा हूं, ध्यान देना। तो जो अच्छा है वो दूसरे अच्छे वाले को नहीं खाता है, बट जो कीड़े मकोड़े हैं ये हर्बीवोरस हैं, मतलब प्लांट को खाते हैं, क्योंकि एक कीड़ा दूसरे कीड़े को थोड़ी खाएगा, वो एक कीड़ा तो प्लांट को ही खाएगा। जो जीता वही Sikandar. Darwin theory of natural selection पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? जो जिससे जीत लेता है वो उसी को मार के खा जाता है। जैसे जंगल के अंदर जो हिरण होता है उसको मारने का काम शेर करता है, और शेर को हम इंसान मार देते हैं। <laughs> तो जो जिससे जीत लेता है वो उसी को ठोक देता है। तो इंसेक्ट बीइंग हर्बीवोरस, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। तो incur heavy loss in the quantity and quality of the crops. तुम सबने देखा होगा कि जितने भी फार्मर्स होते हैं वो अपने फसल को कीड़े मकोड़े से बहुत बचाते हैं, क्योंकि ये कीड़े मकोड़े ना तीन महीने की तो फसल का ड्यूरेशन होता है, ये एक महीने में पूरी फसल को चट कर जाते हैं, खत्म। तो पहली बात तो यहाँ पे बहुत से ऐसे पेस्ट बनाए जाते हैं, डेवलपमेंट ऑफ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स। अरे अपने इंडिया में तो बहुत डेंजर होता है, अपने इंडिया में पूरा प्लांट रहेगा ना तो प्लांट के बीच में एक नकली ऐसा एक लकड़ी डालेंगे, लकड़ी के ऊपर एक मटका डाल देते हैं और मटके में यहाँ पे उसको शर्ट पहना देंगे <laughs> है ना, उसको कपड़ा बना देंगे और मटके को कलर कर देंगे। तो जो चिड़िया विड़िया होती है ना, वो चिड़िया कभी आती नहीं है। <laughs> कभी देखा अच्छे से तुमने, मैं क्या बोल रहा हूं, कभी कभी चिड़िया उड़िया वो अपने जो प्लांट होते हैं ना घास, उसमें कभी आता ही नहीं है। <laughs> ये हमारा सबसे बढ़िया पेस्ट है ये, मतलब अपने को किसी दूसरी चीज की जरूरत ही नहीं है, ये हम इसका इस्तेमाल कर लेते हैं, मतलब ये अच्छी चीज है। <laughs> हम इंडियन जुगाड़ में बहुत आगे, ये भूत बना दो तो जो चिड़िया विड़िया है ना दूर से देख के भाग जाती है। लेकिन ये टेक्निक बीस पच्चीस साल से चल रही है ना, तो क्या होता है कि अब चिड़िया लोग भी होशियार हो गए हैं। चिड़िया मैंने देखा मेरे गांव में, चिड़िया लोग इसी के ऊपर आके बैठ के और सुसु करके जाती हैं। <laughs> बोलती हैं हम नहीं डरते तुमसे, तुमने हमारे बाप दादाओं को पागल बनाया, अब हम नहीं बनेंगे पागल, हम इसी के ऊपर आके बैठेंगे। <laughs> तो इसी के ऊपर बैठ के जाते हैं। <laughs> तो ये सच्चाई है, ठीक है। तो इस तरीके से हम कुछ बचते हैं। मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स में चेंजेस, हेयरी लीव्स बना देना, लीफ बीटल रिस्पेक्टिवली, ऐसे बहुत सी चीजें हम क्रिएट करते हैं। सॉलिड स्टेम्स का होना, मतलब अपने प्लांट को कैसे बचाएंगे।
अब तुम्हें बताओ, कोई प्लांट का स्टेम पतला लुखड़ा रहेगा तो हवा भी आएगी अगर, तुमने गांव में देखा होगा ना, जैसे अपने चावल का खेत है या गेहूं का खेत है तो जोर से हवा आ गई तो पूरा प्लांट गिर जाता है। तो इससे यह साबित होता है कि वो प्लांट के स्टेम में ताकत ही नहीं है। तो हमें ऐसा प्लांट क्रिएट करना होगा जिससे कि उसके स्टेम में ताकत हो, कि हवा भी आए, आंधी तूफान आए तो वो पूरी फसल ऐसा नहीं होना चाहिए कि लुढ़क भिड़क के गिर गई, फिर उसको काटने में बहुत प्रॉब्लम होता है। मैं भी गांव में रह चुका हूं, फार्मिंग का काम मैं थोड़ा बहुत मम्मी के साथ कर चुका हूं, तो मुझे पता है कि जब तूफान आती है तो पूरा चावल गेहूं के जो फसल होती है वो पूरी लुढ़क के गिर जाती है। और ऐसी लुढ़की हुई फसल को काटने में भी प्रॉब्लम, फिर उसको काट के निकालने में भी प्रॉब्लम, बहुत झंझट होता है। तो ये सब कुछ नहीं होना चाहिए। तो स्टेम वगैरह बहुत सॉलिड होना चाहिए, मजबूत होने चाहिए। तो ये सब पढ़ लो एक बार, एग्जाम्पल्स भी यहाँ पे बढ़िया अच्छा खासा दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चलो अब हम एक नए टॉपिक की पढ़ाई की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है टिश्यू कल्चर। और इस टिश्यू कल्चर को आप सबने क्लास नाइन्थ के अंदर पढ़ा था। क्लास नाइन्थ के साइंस के आई थिंक चैप्टर नंबर थर्टीन और फोर्टीन में समथिंग पढ़ा था, एक बार जाके देख लेना वापस से, ठीक है, ध्यान रखो अच्छे से। चलो एंथनी कहते भैया you know MC Stan, मैं उसके पापा को भी जानता हूँ, तुम बात करते हो एमसी स्टैन को जानता हूँ। चलो अक्षय कहता है चिवड़ा, <laughs> आज चिवड़ा विवड़ा बाद में, पहले टिश्यू कल्चर अब सीखेंगे। हाँ सिक्सटीन चैप्टर में है, ओके सिक्सटीन चैप्टर में होगा, ओके ठीक है। Yes yes Vaishnavi, same to you. <laughs> Okay ठीक है। सो प्रदीप, सोहिल, योगिनी, चैतू, शिवानी, वैष्णवी, अमन, साई दरबार, Sheikh Tanveer, Ahmad Raja, Sohail, Aniket, Rameswaram, everyone thank you so much. चलो तो अब शुरुआत करते हैं नए टॉपिक टिश्यू कल्चर की। हो गया हमारा Plant Breeding की बातें खत्म। अब दिया तिवारी कह रही है सेम टू यू। <laughs> क्या करें दिया भाई, सॉरी दिया जी, ऐसे ही करना पड़ता है, अब क्या करें, मतलब कुछ तो बोलना ही पड़ेगा। <laughs> ठीक है, तो थोड़ा भावनाओं को मेरे समझते चलो, हम पब्लिक में कुछ नहीं कह सकते हैं, कुछ कह देंगे तो बहुत बड़ा लफड़ा भी हो सकता है, बचना पड़ता है। और मेरे प्रिय बड़े टीचर्स लोग, अगर तुम भी इस लेक्चर में बैठे रहते हो तो तुम समझ सकते हो कि मैं कितनी बड़ी बड़ी पर, विकट परिस्थितियों से मैं गुजर रहा हूँ। इन बच्चों को कौन समझाए, दिन दहाड़े इस लड़के को उठा के लेके जाना चाहते हैं ये लोग, मतलब कुछ नहीं कर सकते हम। बहुत ही ये ज़िंदगी में बहुत ही स्ट्रगल चल रहा है। पहले खुद के कैरियर संभालो, फिर खुद को संभालो, ये भी बहुत ज़रूरी है। मतलब जीवन में पहले कैरियर संभालो, कैरियर अगर मान लो करियर संभल गया तो फिर खुद को संभालो। <laughs> पहले लगता है कोई करियर ना लेके चला जाए, फिर लगता है कोई हमको ही ना कोई लेके चला जाए। बहुत ज़िंदगी में स्ट्रगल है, ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल है, बचाओ हमें कोई। <laughs> चलो अब आ जाओ टिश्यू कल्चरिंग की ध्यान देते हैं। कल्चर बदलो रे तुम लोग, क्या कर रहे हो, ठीक है। तो अब यहाँ ध्यान देना अच्छे से, टिश्यू कल्चर पे ध्यान देते हैं अच्छे, थोड़ा सा जरा समझेंगे।
ठीक है, तो इस बात को आप सब ध्यान रखना। चलो अब शुरुआत करते हैं टिश्यू कल्चरिंग की। ठीक है, तो देखो यार टिश्यू कल्चरिंग क्या होती है, बड़ा ही मजेदार टॉपिक है, छोटे से टेक्निक के साथ आपको समझा दूंगा, आपको यूं समझ में आ जाएगा। बस ये डायग्राम जिसने समझ लिया उसे टिश्यू कल्चरिंग समझ गई। तो क्या होता है कि हम एक सिंगल प्लांट से बहुत सारे प्लांट बना देते हैं with the help of tissue culturing. आप सबको पता ही होगा कि छोटे छोटे सेल से टिश्यू बनता है और टिश्यू से किसी भी इंसान की बॉडी बनती है, ऑर्गन एंड ऑन बॉडी बनती है, ऑर्गन के बाद बॉडी। तो अगर मान लो मैं किसी भी मदर प्लांट, मतलब कोई एक प्लांट को उठाऊं और उस प्लांट का छोटा सा कोई भी टुकड़ा तुम कट कर लो और कट करके तुम साइंटिफिक मैनर में उसको कल्चरिंग करना शुरू करें। कल्चर मतलब बनाना, उसकी कल्चरिंग करना हम शुरू करेंगे। तो यहां पे उसको थोड़ा डेवलप करेंगे, देन उससे हमारा एक कैलस क्रिएट होगा। कैलस एक हार्ड चीज होती है जो कभी भी टिश्यू कल्चरिंग के टाइम पे प्रोड्यूस होती है। फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल होता है ये, मतलब कि जो बार बार डिवाइड होगा, जब एक बार ये बन जाएगा तो फिर ये कभी भी डिवाइड नहीं होगा, ये सीधा फिर ग्रो होगा। मतलब फॉर एग्जाम्पल के लिए बता दूं कि जब तुम किसी भी प्लांट का छोटा सा टुकड़ा कट करके और एक टेस्ट ट्यूब में रखते हो या किसी भी ऐसे लोकेशन में रखते हो जो उस प्लांट के लिए सुटेबल होता है, तो वो क्या करेगा, खुद को पहले डिवाइड करता है, रीडिवाइड करता है, बार बार डिवाइड करता है और उससे एक ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बन जाता है, इसे हम कैलस कहते हैं। अब ये कैलस कभी खुद को डिवाइड नहीं करेगा, ये क्या करेगा, अब ये सिर्फ ग्रो करेगा, समझा अच्छे से, माइक्रो प्रोपगेशन करेगा। तो जब ये ग्रो करेगा तो इससे रूट सिस्टम, यानी कि प्लांट का रूट, प्लांट के ऊपर जो होता है वो शूट सिस्टम, तो रूट और शूट दोनों क्रिएट होंगे। और ऐसा हो सकता है कि तुमने यहां पे कोई रिप्रोडक्शन किया, तुमने कोई भी यहां पे पॉलिनेशन किया, जैसे इंसानों में मेल फीमेल दोनों पास में आते हैं, फिर कुछ तो होता है, फिर नया निकलता है नाइन मंथ के बाद। <laughs> वैसे ही प्लांट में क्या होता है कि तुम एक का मेल फ्लावर का पॉलन ग्रेन उठाओगे, फीमेल फ्लावर में डालोगे, तब कुछ होगा। लेकिन टिश्यू कल्चरिंग में ऐसा कुछ नहीं है, तुम बस एक प्लांट उठाओ, उसके अंदर टेक्निक से क्या करो, उसको ग्रो कराना शुरू करो, पहले उसको डिवाइड डिफरेंशिएट करो, क्योंकि तुम्हें भी पता है कि बहुत सारे सेल मिलके टिश्यू बन जाता है और टिश्यू से बॉडी, अपने को बॉडी बनानी है, तो उसके सेल को निकालेंगे, सेल को डिवाइड रीडिवाइड करेंगे, उसको वैसा एनवायरनमेंट देंगे जिससे वो ग्रो कर जाए, और फिर वो एक कैलस बनेगा, वो ग्रो करेगा, उसमें शूट सिस्टम रूट सिस्टम आएगा और ऐसे हजारों प्लांट बन जाएंगे। This is called tissue culture. समझ में आया कि नहीं समझ में आया? कितनी इंपॉर्टेंट बात है, सोचो ये। This is called tissue culturing. ठीक है, अरे दिया तिवारी कहती बॉडी बनानी है तो जिम जाना है। हाँ हाँ भेज दो इस प्लांट को, जिम जाएगा। <laughs> ठीक है, हमारे लिए जिम खुला, इनके लिए क्या खुला है? इनके लिए कुछ नहीं खुला है, इनकी हम खोलते हैं। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो टिश्यू कल्चर की आज बात करते हैं। तो it is actually a collection of different techniques, अलग अलग टेक्निक का इसमें इस्तेमाल होता है। मतलब किसी ने पूछा व्हाट इज टिश्यू कल्चरिंग, बता देना कि it is a collection of different different techniques. In fact इसमें क्या होता है कि बहुत सी ऐसी टेक्निक का मर्जिंग होता है, ठीक है, और बेसिकली इसमें बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। बायोटेक्नोलॉजी के बारे में चैप्टर नंबर 12, मतलब इसके बाद आप पढ़ने वाले हो, तो टेंशन मत लो, क्या होता है समझा दूंगा सब। बेसिकली बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से हम सब किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर चेंजेस कर सकते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर चेंजेस कर सकते हैं। सोचो तो ये इन विट्रो मतलब कि कहीं पर भी आप कर सकते हो, मतलब अंदर या बॉटनिकल गार्डन में या ग्रीन जो आपके पास होता है नहीं क्या, वो क्या बोलते हैं उसको, ग्रीन हाउस होता है नहीं, ग्रीन कलर का एक पट्टी लगा के रखते हैं, पूरा घर बना के रखते हैं, अंदर बहुत से प्लांट होते हैं, वहां कर सकते हो। कैसे भी न्यूट्रिएंट मीडियम में आप कर सकते हो। टेम्परेचर तुम अपने हिसाब से बढ़ा दो घटा दो, कोई समस्या की बात नहीं है। कंट्रोल्ड कंडीशन होता है, लाइट का कंट्रोल्ड कंडीशन, तुम कितनी लाइट प्लांट को दोगे, सन की लाइट, ये तुम्हारे हाथ में डिपेंड करता है, सब तुम्हारे हाथ में है। You can create a plant with the help of tissue culturing. सोचो तुम एक टिश्यू कल्चर टेक्निक से एक नए प्लांट को क्रिएट कर सकते हो। आ जाओ देखते हैं कि कौन से कौन से टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है, कैसे स्टेप है इसका। तो पहले क्या करोगे, सबसे पहला काम क्या होगा, अगर तुम्हें टिश्यू कल्चरिंग करनी है तो क्या करोगे, सबसे पहले ग्लास का एक कोई भी जार ले लो, मतलब ग्लास का कोई भी टुकड़ा या ग्लास का कोई बर्तन कुछ होगा ले लो, उसको क्लीन कर लो। क्लीन करके क्या करोगे, मतलब एक जो इंस्ट्रूमेंट होगा ग्लास का <coughs> वो ओवन या ऑटोक्लेव शेप में होना चाहिए, ऐसा कटोरी जैसा यार, या फिर टेस्ट ट्यूब जैसा कुछ होना चाहिए, ऐसा शेप में लेना। फिर सिलेक्शन करो, प्रिपरेशन करो किसी न्यूट्रिएंट मीडियम का, मतलब जैसे मान लो मैंगो के प्लांट को टिश्यू कल्चर के थ्रू थ्रू तुम्हें उठाना है, बनाना है, तो मैंगो कैसे इन्वायरमेंट में रहता है, उसको कैसे न्यूट्रिएंट चाहिए होते हैं, कैसा न्यूट्रिशन उसे चाहिए, ऐसे मीडियम को तुम्हें बनाना पड़ेगा उस ग्लास के बर्तन के अंदर। समझा मैं क्या कह रहा हूं, ध्यान देना। और ऐसे डिफरेंट कंपोनेंट का यूज करो, उसके बाद स्टरलाइजेशन करो और ऐसे कंटिन्यूअस कम से कम 20 से 30 मिनट तक कांस्टेंट प्रेशर दो। अब ये सब साइंटिफिक मेथड होते हैं, ये सब एक्सपेरिमेंटल एरिया में किए जाते हैं, तुम घर में इसको नहीं कर पाओगे। तो 151 बेस का स्क्वायर इंच का पूरा एरिया उसको बना के रखो और उस एरिया में तुम उसको प्रेशर दो, फोर्स दो। एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी चाहिए होता है प्लांट को ग्रो करने के लिए। इन्वायरमेंटल टेम्परेचर बनाओ, प्रेशर बनाओ, फिर कैसा सनलाइट कितनी देनी है, वो सब तुमको मेथड को पूरा अच्छे से बना के रखना पड़ेगा, पूरा सेट करना पड़ेगा सिस्टम को।
जब तुम्हारा प्लांट का जो एक्स प्लांट है, मतलब जिस चीज को तुम काट करके बनाने वाले हो, वो एक्स प्लांट को लेकर के आओ, उसके सरफेस को ग्रोइंग स्टिक में डालो, फिर उसके बाद उसको स्टर्ल करो, कैबिनेट उसमें डालो, फिर दो से तीन वीक तक उसको लगेगा प्रोलिफरेट होने में, कैलस बनने में। एक दो महीने में प्लांट बनता है, ऐसे नहीं हो जाता। फिर वो कैलस खुद को ग्रो करेगा, अनडिफरेंशिएटेड फॉर्म से ग्रो करेगा, शूट सिस्टम और रूट सिस्टम बनाएगा। जब उसका प्रॉपर शूटिंग सिस्टम और रूटिंग सिस्टम बन जाएगा, रूट और शूट दोनों बन जाएगा, तब इसका डेवलप होगा। इसी कहते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस, मतलब ऑर्गन का फॉर्मेशन हो गया, रूट शूट सिस्टम बन गया, मतलब ऑर्गन बन गया। अब ऑर्गन बन गया तो प्लांट बनाना है ना, तो हार्डनिंग करनी पड़ेगी। मतलब ऑर्गन बन गया इसका मतलब थोड़ी कि पूरी बॉडी बन गई, लीवर हार्ट बन गया तुम्हारी बॉडी बन गई, ऐसा थोड़ी होता है। उसका सिस्टम से काम भी करना चाहिए ना। तो रूट शूट सिस्टम बनने के बाद अब वो कोमल कोमल सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, वो हार्ड प्लांट बनना चाहिए। प्लांट जितना हार्ड होता है, लकड़ी उसकी इतनी मोटी होती है, वैसा हार्ड बनना चाहिए। तो इसकी हार्डनिंग करनी पड़ेगी, मतलब प्लांटलेट सब ट्रांसफर किए जाएंगे पॉलीथीन के बैग में, और पॉलीथीन के बैग में इनका डेवलपमेंट होगा। जब ये डेवलप हो जाते हैं तब ये फील्ड में ट्रांसफर होते हैं। तुमने कभी शहर में मुंबई में देखा है, वो तुलसी वाला आता है, बोलता है तुलसी ले लो, फिर बोलता है ये मनी प्लांट ले लो, पचास रुपए का एक प्लांट है। नहीं कि वो बेचने वाला आता है, वो सब टिश्यू कल्चर के थ्रू उगाए जाते हैं। कभी तुम ये ये जो मैंने प्रोसेस बताया बहुत आसान प्रोसेस है, बस पढ़ने में हार्ड लग रहा है। जीवन में कभी बॉटेनिकल गार्डन में विजिट किए हो? नहीं किए हो तो कहां समझेगा। तो कभी थोड़ा करो। मैं जानता हूं कि गांव खेड़े के बच्चों को थोड़ा सा ये सब नहीं प्रैक्टिकली हो पाता देखने को, बट थोड़ा सा कभी मौका मिले तो कहीं कभी जाना, अगर मौका मिलेगा तो, तो थोड़ा इसका फ़ायदा उठाना तुम लोग सब लोग, ठीक है। चलो तो ध्यान रखो अच्छे से, बाकी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्लियर हो गई बातें, बहुत बढ़िया। टिश्यू कल्चरिंग एग्जाम में आता है। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्जाम में सच में आता है, जो एग्जाम में थ्री मार्क्स के लिए सच में आता है, माइक्रो प्रोपगेशन। मुझे आज भी याद है जब मैंने दो हज़ार सत्रह में ट्वेल्थ का पेपर दिया था तो ये हमारे एग्जाम में आया था, ठीक है, इसलिए मुझे आज भी याद है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसमें जैसे ही एक बार ऑर्गेनोजेनेसिस हो गया, जेनेसिस का मतलब होता है बनाना, ऑर्गन मतलब ऑर्गन, तो यानी यानी कि शूट सिस्टम रूट सिस्टम जैसे ही बन गया तो अब रीजनरेशन प्लांट का होना शुरू होता है, मतलब माइक्रो प्रोपगेशन। प्लांट अब बड़ा होगा, प्रोपगेट होगा, ग्रो करेगा, लंबा बनेगा, हार्ड बनेगा, ठीक है। तो यहां पर नए नए प्लांट बनेंगे, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज इसी की वजह से आज के वक्त में क्रिएट हो रही हैं। आपको पता है प्लांट की हेल्प से बड़े बड़े ऑर्नामेंटल प्लांट्स भी होते हैं यार, जैसे यूकालिप्टस है, फिर क्राइसिंथेमम है, तो इन सब के बारे में सर्च करो, इन सब का इस्तेमाल ऑर्नामेंट्स बनाने में भी किया जाता है।
बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट्स होते हैं। अब जैसे रुद्राक्ष है, तुमने कभी हिमालय में रुद्राक्ष का नाम सुना है? रुद्राक्ष को भी आज के वक्त में हम माला बना के उसकी पहनते हैं। तो ये सब प्लांट बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ इंपॉर्टेंट फ्रूट्स जैसे बनाना, ग्रेप, सिट्रस, इन सब का इस्तेमाल भी हम करते हैं आज के वक्त में बहुत ज़्यादा, जो कि टिश्यू कल्चरिंग से ही बनता है। चलो बात करते हैं टिश्यू कल्चर का एग्जैक्टली फंक्शन क्या है, एप्लीकेशन क्या है। तो इससे हम फॉरेस्ट्री मतलब बड़े-बड़े जंगल बना सकते हैं। आपको पता है, यू विल नॉट बिलीव कि मान लो कोई प्लांट अगर खत्म होने वाला है तो उस प्लांट का छोटा सा टुकड़ा हम लेकर के और उसको आर्टिफिशियली ऐसे हजारों प्लांट बना सकते हैं। सोचो कुछ महीनों के अंदर मतलब पूरा जंगल खड़ा कर सकते हैं। तुमने मोलाई के बारे में सुना होगा, मोलाई ने ऐसा ही किया था। तो forestry, agriculture, horticulture, genetic engineering, physiology, हर जगह आज के वक्त में टिश्यू कल्चर का इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके बाद बाद बहुत से ऐसे metabolites, protoplast culture, rare plant को बचा सकते हैं हम लोग। फिर ऐसे बहुत से वेरिएशन वाले प्लांट्स आज के वक्त में क्रिएट किए जा रहे हैं। तो एप्लीकेशन पढ़ लेना, टिश्यू कल्चर का एग्जाम में आता है। The most important topic is that 3 marks के लिए एप्लीकेशन ऑफ माइक्रो प्रोपगेशन। तो इसके एप्लीकेशन की अगर बात करें, देखो सबसे पहली बात तो ये मल्टीप्लीकेशन के, जो प्लांट का मल्टीप्लीकेशन है उसमें हेल्प करता है। ये टॉपिक कब एक्शन में आता है? जब कभी भी हमारा एक प्लांट का हमने कोई पार्ट लेके ग्रो कर दिया, उसका रूट सिस्टम बन गया, उसका शूट सिस्टम बन गया, कैलस भी बन गया, ठीक है, सब क्रिएट हो गया। जब ऑर्गन बन गए तो इन ऑर्गन को ग्रो कराना है, मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए माइक्रो प्रोपगेशन टेक्निक काम आती है। तो कम से कम पीरियड में बहुत सारे प्लांट एक साथ बन जाते हैं with the help of micro propagation. Plants are obtained throughout the year under controlled condition, independent of season. मतलब तुम ठंडी के मौसम वाले प्लांट को गर्मी में भी उगा सकते हो with the help of tissue culture, कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सा सीजन है। जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट भी बना सकते हो, मतलब clone, same to same plant भी प्रोड्यूस कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे तुम डिजायर्ड सेक्स, मेल प्लांट बनाना है, फीमेल प्लांट बनाना है, इट्स योर चॉइस। कितनी अच्छी बात है ये। The rare plant and endangered species तुम इनसे क्रिएट कर सकते हो। जो प्लांट खत्म होने की कगार में है उनको तुम टिश्यू कल्चरिंग के थ्रू बचा सकते हो। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। This is the important application of micro propagation, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। तो ये चैप्टर बहुत आसान और चिंदी चैप्टर है, मतलब इसमें कोई ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, बट मजा भी आता है पढ़ने में, क्योंकि ये पूरा जीके और हमें दुनिया का ज्ञान देता है ये चैप्टर। ये चैप्टर से हमें दुनिया का ज्ञान पता चलता है, हम इस चैप्टर की मदद से बहुत कुछ जान सकते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान देना अच्छे से। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे चीजों को अब हम डिटेल में अभी समझेंगे। नेक्स्ट, अब देखो आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि आपको बता रहा हूं मैं, क्वेश्चन नहीं पूछ रहा हूं। महाराष्ट्र के अंदर, अब हम महाराष्ट्र बोर्ड की पढ़ाई कर रहे हैं तो उसके बारे में जानते हैं। महाराष्ट्र के अंदर बहुत से लोग केला खाते हैं, तो कितने लोग केला खाते हो? <laughs> अकेला रहना है लेकिन केला खाना है। तो <laughs> तो केला खाती पब्लिक, लेकिन पब्लिक को यही नहीं पता कि कौन सा केला खाती है। केला तो बहुत से लोग खाते हैं, लेकिन कौन सा केला खाने का है वो तुमको मालूम ही नहीं है। चलो अब मैं बताता हूँ कि तुम कौन सा कौन सा केला खाओगे। तो पहला श्रीमती केला खाओ। अरे यार क्या नाम रख दिया यार <laughs> केले में। <laughs> पहला श्रीमती केला। <laughs> तो महाराष्ट्र में श्रीमती केला पाया जाता है। <laughs> गूगल कर लेना भाई लोग, गूगल कर लेना श्रीमती के। <laughs> तो केला खाएंगे, दुनिया को भी खिलाएंगे, ठीक है। चलो बहुत अच्छी बात है, जो भी रहे मेरे को क्या करना है, मैं तो सिर्फ केला खाता हूँ, चाहे वो कैसा भी रहे। दुकान में जाता हूँ, पचास रुपए दर्जन मिलता है, लेके घर में आ जाता हूँ। <laughs> वो, वो चाहे कोई भी रहे। मैंने तो कभी नहीं पूछा अंकल से, अंकल श्रीमती केला है, <laughs> अंकल बसर आई केला है, श्रीमती केला है। तो अंकल बोलेगा भाई ये सब केले तो मेरे पास नहीं है, ठीक है। तो <laughs> श्रीमती केले तो नहीं है भाई। <laughs> बसर आई जी नाइन केले ये सब महाराष्ट्र में होते हैं और महाराष्ट्र के लोग खाते भी हैं। चलो अब हम नए टॉपिक की बात करेंगे जिसका नाम है सिंगल सेल प्रोटीन। तो सिंगल सेल प्रोटीन जिसे हम कहते हैं एससीपी। चलो फटाफट इस टॉपिक को कवर करेंगे। एक दो लाइन में लाइन टू लाइन रीड करना चाहूंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 2050 तक फ्यूचर की बात कर रहे हैं हम, the world would need to produce 1250 million ton meat dairy product per year. मतलब कि 2050 तक हर दुनिया में बारह सौ पचास, एक हजार दो सौ पचास मिलियन टन मांस की यानी कि नॉनवेज की और डेयरी प्रोडक्ट की जरूरत पड़ेगी। लेकिन इतना कभी हम जल्दी पा नहीं सकते। इतना मटन इतना चिकन तुम कहां से पाओगे? उतनी मुर्गियां भी होनी चाहिए, उतने बकरे भी होने चाहिए ना, तब ना पाओगे, नहीं तो नहीं मिलेगा। और इतना दूध और मलाई में रहेगी कहां से? जब ग-, गाय, गाय और बकरी को लोग खा जाएंगे तो उसमें से दूध कहां से निकालोगे? <laughs> लोग गाय बकरी भैंस सब खा जाते हैं लोग, दूध कहां से निकालोगे? मिल्क कहां से निकालोगे? बैल से। बैल थोड़ी मिल्क देता है, बैल तो सिर्फ प्रसाद देता है, ठीक है। <laughs> तो अब क्या करोगे? बड़ी समस्या है, बड़ी गंभीर समस्या है, <laughs> ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। <laughs> बैल दूध दे नहीं सकता, बैल बैल सिर्फ प्रसाद देता है, और <laughs> बकरी बकरा को तुम सब खा जाओगे, गाय को खा जाओगे, तो मांस भी नहीं मिलेगा, मीट भी नहीं मिलेगा, तो क्या करोगे? <laughs> तो क्या करोगे? तो इसीलिए लोगों ने एक टेक्निक का इस्तेमाल किया। लोगों ने क्या किया, अभी से फ्यूचर के बारे में सोच लिया, क्योंकि आने वाले टाइम पे लोग नॉनवेज ज़्यादा खा रहे हैं। आज के टाइम पे कितने लोग को देख रहा हूं मैं कि इंडिया के अंदर प्योर वेजिटेरियन बंदे भी नॉन वेजिटेरियन बनते जा रहे हैं। मतलब ज़्यादातर लोग नॉनवेज खाने की कोशिश करते हैं। आजकल एक ट्रेंड बन गया है कि नॉनवेज खाने वाला खुद को बहुत बड़ा आदमी समझता है, मतलब वो एक एक ऐसा इंसान समझता है कि वो एक समाज में बहुत ही डिग्निफाइड इंसान है, उसको अंदर से खुशी मिलती है कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ। ठीक है, <laughs> कसम से कह रहा हूं मैं। और इंडिया की बात अगर ना करें, बाहर देश की बात करें, तो इंडिया के बाहर भी बहुत ज़्यादा लोग नॉनवेज खाते हैं, बहुत ज़्यादा लोग, ठीक है। तो इसीलिए मीट को, मीट खत्म हो जाएगा कुछ दिन में, चिकन मटन कहाँ से लाओगे इतना सारा, तो उसको भी लाना पड़ेगा। डेयरी प्रोडक्ट भी आज के वक्त टाइम पे बहुत से लोग खाते हैं, बटर है, बटर बटर वगैरह, पनीर है, फिर मिल्क, दही, दूध, बहुत कुछ लोग खाते हैं। कहाँ से लाओगे ये सब? अभी तो है, 2050 तक तो खत्म हो जाएगा, तब क्या करोगे तुम लोग? देखो मैं यहाँ पे वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन की बात नहीं कर रहा, तुम चाहे कोई भी रहो, मैं तो प्योर वेजिटेरियन हूं, बट मैं बता रहा हूं एक प्रॉब्लम है कि नहीं है दुनिया में। इतना लोग खा रहे हैं कि लाओगे कहां से? आज बकरी को काट के खा रहे हो और आज मुर्गी खा रहे हो, कुछ दिन में नहीं मिलेगा तो गाय बैल बकरा सब खाओगे, फिर वो भी खत्म हो जाएगा तो फिर क्या खाओगे? <laughs> फिर इंसान इंसान को खाएगा। तो इसीलिए इसीलिए ये सब ना हो, इसीलिए साइंटिस्टों ने एक टेक्निक डेवलप की जिसे कहते हैं सिंगल सेल प्रोटीन। तो आगे पढ़ता हूं, to meet global demand for animal derived protein at current consumption level, मतलब डिराइव्ड प्रोटीन का हम इस्तेमाल करेंगे। However, growing demand for protein will not be met sustainably by increasing meat and dairy production because of the low efficiency of converting feed to meat and dairy products. कहने का मतलब यह है कि तुम दूध दही ये सब क्यों खाते हो, या फिर तुम लोग मटन चिकन क्यों खाते हो? क्योंकि तुम्हें प्रोटीन मिल सके। तो अगर प्रोटीन एक टाइम पे खत्म हो जाएगा, मटन चिकन दूध दही सब खत्म हो जाएगा 2050 तक, लोग खा के खत्म कर देंगे, तो कहां से लाओगे ये सब कुछ? नहीं ला पाओगे। तो अगर साइंटिस्ट लोग सिंगल सेल प्रोटीन का इस्तेमाल करके मीट और डेयरी प्रोडक्ट लेकर के भी आते हैं, तभी भी उसमें वो लेवल का प्रोटीन नहीं मिलेगा, वो एफिशिएंसी नहीं होगी प्रोटीन में। अब समझा बच्चों, भागवत गीता में एक बात लिखी है।
कि आने वाले टाइम पे जो इंसान होगा वो चने के झाड़ के बराबर उसकी साइज हो जाएगी। इंसान दिमाग तो बहुत रहेगा उसके पास, तरक्की भी बहुत करेगा, लेकिन इंसान का जो साइज होगा वो चने के झाड़ के बराबर हो जाएगा। मतलब भागवत गीता में बात भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कही है, कोई तो अध्याय में उन्होंने कहा है कि इंसान चने के झाड़ के बराबर इतने, इतना छोटा हो जाएगा। क्या तुमने ये बात कभी सुनी है? नहीं सुनी तो आज सुन लो, हंसो मत, मैं सच कह रहा हूं। आपने देखा भी होगा बच्चों कि आज से 5000 साल पहले, आपको प्रैक्टिकल कभी जीवन में हिस्ट्री पढ़ी है तुमने? कभी प्रैक्टिकली भी दुनिया के बारे में सुना करो, समझा करो, हर चीज हंसी मजाक नहीं होती है। आज से 5000 साल पहले के लोगों की हाइट कितनी ज्यादा होती थी बच्चों। आज भी अफ्रीका के लोगों की हाइट कितनी ज्यादा होती है, कितने लंबे चौड़े होते हैं वो लोग, और हम इंडियंस एवरेज हो गए। आज से 5000 साल पहले कितने बड़े बड़े हाइटेड लोग हुआ करते थे, आज होते हैं क्या? आज भी तुमने अपने एरिया में किसी को 6-7 फीट का देखा होगा, लेकिन इंडियंस की हाइट आज के वक्त में 4 से 5 फीट की रह गई है। आने वाले टाइम पे लोगों की हाइट और कम होगी। देखते हो कितने छोटे छोटे नाटे लोग पैदा होते हैं। लड़कियों की हाइट देखो 3 फीट 4 फीट से ऊपर नहीं जाती है। अब लड़कियों की वजह से ही तो दुनिया चलती है, इनकी हाइट छोटी रहेगी दुनिया की हाइट छोटी हो जाएगी, तो पूरी दुनिया छोटी होते जा रही है। मतलब अब तुम समझो, अब, अब तुम, अब मैं इसका साइंटिफिक प्रूफ आपको देता हूं। अब मैं साइंटिफिक प्रूफ ये देने जा रहा हूं कि इंसान की बॉडी की ग्रोथ किसकी वजह से होती है। चलो बताओ, which biomolecule is responsible for the growth of human being? फटाक से कमेंट में बताओ। अरे मेरी हाइट 5.8 है रे बाबा, अभी मेरे, मैं हाइटेड हूँ, ठीक ठाक हूँ, इंडिया के लेवल में ठीक ठाक हूँ, ज़्यादा हाइट नहीं चाहिए। हाँ कुंभकर्ण को देख लो भाई, कुंभकर्ण जानवर था। <laughs> बताओ, अरे तुम, मैं तुमसे क्या क्वेश्चन पूछ रहा हूँ यार, which biomolecule is responsible for growth of the body? कौन सा बायोमोलिक्यूल बॉडी के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है? अरे बायोमोलिक्यूल, इनहेरिटेंस और ये हेरिडिटी मत बताओ, वो टेक्निक है। <laughs> मैं, हाँ, प्रवीण पडोले, प्रोटीन, बहुत बढ़िया। प्रवीण पडोले ने सबसे पहले और करेक्ट आंसर दिया protein. Protein is the biomolecule which is responsible for growth of the body, metabolic activities of the body, and enzymes are responsible for the growth and regulation of the body. Protein is real answer. और पहले के जमाने के फूड में जो प्रोटीन पाया जाता था वो आज के फूड में नहीं है। तुमने देखा होगा कि आज हम कितना हाइब्रिड वैरायटी का फूड यूज करते हैं, लेकिन वो लेवल का प्रोटीन कहां रह गया है? प्रोटीन खत्म हो गया। अब प्रोटीन हमको मिलता ही नहीं है तो हम उतने लेवल के ग्रो नहीं कर पाते। समझा क्या कह रहा हूं मैं? तो हमारी बॉडी सबकी डाउन होते जा रही धीरे धीरे। सिर्फ हम एक इंसान की नहीं, पूरे जनरेशन ही जनरेशन, पूरी पॉपुलेशन खत्म होते जा रही है, उतनी ताकतवर नहीं है।
अरे महाराणा प्रताप को नाम सुना है कभी? राजस्थान के महाराणा प्रताप एक बार तलवार मार दिए थे तो कोई तो बंदा था वो गुंडा, उसका टकला सहित फाड़ते हुए घोड़े को भी बीच से फाड़ दिया था। याद है तुम लोग को ये बात? कितनी ताकत हुआ करती थी, आठ फीट के हुआ करते थे वो महाराणा प्रताप, आठ फीट के होते थे, सात आठ फीट के उनकी हाइट थी, दो सौ किलो की तलवार और दुनिया भर की चीज लेके चलते थे युद्ध भूमि में। हम लोग तो इतना कभी उठा ही नहीं सकते, हमारे पास, हम में हम में से मेरे पास खुद ताकत नहीं, मैं ज्ञान दे रहा हूं, मेरे पास खुद नहीं भाई, मैं सही बताता हूँ, मैं पचास किलो उठा सकता हूँ, उसके आगे नहीं उठा सकता। और तुम सब और ज्यादा उठा सकते हो या कम, बट सौ से ऊपर कोई नहीं उठा सकता, ठीक है। तो ये प्रोटीन की कमी है और दिस इज द रीजन आने वाले दो हज़ार पचास तक जब ये मीट और डेयरी प्रोडक्ट खत्म हो जाएगा तो हम प्रोटीन कहां से पाएंगे? तो जो आज के लेवल का प्रोटीन मिलता है वो भी खत्म हो जाएगा, तो वापस से हमारी हाइट का बढ़ना, हमारी ग्रोथ सब धीरे धीरे कम हो जाएगी ना, तो हम वापस से छोटे होने लगेंगे और छोटे हो जाएंगे। नहीं समझा मैं तुम्हें क्या कह रहा हूं? तो हम और छोटे होने लगेंगे, ये बात समझो। अब मैं तुम्हें एक बात बताता हूं कि नहीं जान दो, मैं ये बात नहीं बताऊंगा क्योंकि इससे हमारे सुपर हीरो का डिग्निटी चली जाएगी, इसलिए मैं नहीं बोलूंगा ये बात, बट ठीक है, महाराणा प्रताप का एग्जाम्पल याद रखो तुम सब, ठीक है। चलो, नहीं एक लड़के ने बोला ना कि छत्रपति शिवाजी महाराज की हाइट के बारे में बताइए, तो मैं वो बताने जा रहा था, लेकिन मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी, तो मैं नहीं बताऊंगा, बाकी तुम सब खुद सर्च कर लेना, ठीक है, ध्यान रखना। तो ध्यान रखो, तो मतलब ये चीजें होती हैं, तो प्रोटीन एग्जैक्टली मिलना बहुत जरूरी है। अब जैसे कि तुमको पता हो, चलो बता ही देता हूं, बुरा मत मानना कोई भी, मैं खुद बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, बट प्रैक्टिकली बता देता हूं। जो मुगल था वो अफजल खान, उसकी हाइट आठ फुट नौ फीट की थी, बट अपने शिवाजी महाराज की हाइट बहुत छोटी थी उसके कंपेयर में। हालांकि हम सबके कंपेयर में बहुत ज्यादा थी उनकी, बट उसके कंपेयर में बहुत कम थी, वो उनसे छोटे थे, लेकिन दिमाग और टैलेंट में छोटे नहीं थे। उसको ठोक दिया था जाके, वो बात अलग है, उसको सिर्फ सांड जैसा बड़ा हो गया था, हाथी जैसा बड़ा होने से काम नहीं चलता है। बट मैं बॉडी के ग्रोथ की, वी आर साइंस स्टूडेंट ना, we are talking about growth of the body, we are not talking about the power, mind and वो सब बात की बात है। समझा कि नहीं समझा मैं क्या कह रहा हूं? तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये सब प्रोटीन की कमी, मतलब प्रोटीन नहीं मिलता, हमारी बॉडी की ग्रोथ नहीं हो पाती है। समझा कि नहीं समझा ये क्या कह रहा हूं मैं तुम लोग को? इस बात को ध्यान रखना अच्छे से। चलो, एक लड़का कहता है हु इज महाराणा प्रताप, तू इंडिया में पैदा हुआ ना रे, कौन से गांव से आया भाई, यहाँ की पूरी पब्लिक बहुत मारेगी, ऐसा पूछना मत कभी। बोलता है हु इज महाराणा प्रताप, जानता नहीं है कौन से गांव से आया है, समझ नहीं आ रहा है, लग रहा है आदिवासी संघ से है। <laughs> <laughs> जंगल में रहता है, <laughs> वीरप्पन कंपनी से है लग रहा है, ये <laughs> नकली कंपनी इस्तेमाल की गई है लग रहा है, ये कहीं ब्रिटिश उटिश से आया है लग रहा है। <laughs> जीरो स्टेमिना से पैदा हुआ है। ऐसा मत बोला करो भाई, भारत देश के हो और तुम अपने ही इतने बड़े वीर पुरुष के बारे में नहीं जानते। दिस इज एग्जैक्टली लाइक कि यू आर टॉकिंग अबाउट कि who is father of nation, what is money, what is vada pav. ये ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है कि वड़ा पाव क्या है, या फिर तलवार क्या होती है, बंदूक क्या होती है, ताकत क्या होती है, ये पूछ रहा है भाई। तो ऐसे कुछ मत पूछो, मतलब ऐसा ये मत बोलो। अच्छा हाँ, एक चीज़ और बता दूं कि हमारे गांव में आदिवासी मतलब ये नहीं कहना कि लोअर कास्ट एंड ऑल, आदिवासी मतलब वो होता है कि जो एग्जैक्टली आज के ट्रेंड के हिसाब से जो पढ़ा लिखा नहीं होता उसको कहते हैं। तो ये तुम ये बुरा मत मानना कि मैंने किसी को कह दिया। अगर मान लो यहाँ से आदिवासी या संघ से कोई होगा तो बोलेगा ऐसा ऐसा है, थोड़ा ध्यान रखो अच्छे से, बुरा मत मानना। हाँ मतलब हमारे गांव में इस चीज़ को अलग तरीके से देखते हैं। आई एम फ्रॉम एमपी, तो वहाँ की हमारी भाषा भी थोड़ी अलग है, तो हमारी भाषा में उसको ऐसा कहते हैं। तो तुम सब अगर रहोगे तो कोई बुरा मत मानना। बट महाराणा प्रताप के बारे में नहीं जानते हो, दिस इज़ रियली रॉन्ग। हमारे देश के इतने शिवाजी महाराज के बारे में कोई कह दे हम उनको नहीं जानते, महारानी लक्ष्मीबाई को कोई कह दे हम उनको नहीं जानते, कोई कह दे हम महाराणा प्रताप को नहीं जानते, सुभाष चंद्र बोस को नहीं जानते, <laughs> भगत सिंह को नहीं जानते। ये कौन से गाँव से आए हो, कौन से गांव से आए हो तुम? तुम तो मतलब अपने बारे में, तुमने कभी हिस्ट्री नहीं पढ़ी, you didn't studied history, never ever. ये गलत चीज़ है ना यार, ऐसे में गुस्सा आता है, बुरा लगता है कि ऐसा मत कहा करो। मतलब एटलीस्ट हम अपने वीर पुरुषों के बारे में तो जाने। तुम्हें पता है छत्रपति शिवाजी महाराज इतने पावरफुल कैसे थे? उनकी मम्मी पुराने वीर पुरुष लोगों की कहानियां सुनाया करती थी, इसलिए वो इतने पावरफुल थे। और तुम्हें अपने ही पास्ट के बारे में नहीं पता है तो तुम कैसे आगे बढ़ोगे? इवन आज के वक्त में तुम कहोगे कि इलॉन मस्क थोड़ी पास्ट के बारे में जानता है। यार सब जानते हैं, सब अपने पास्ट के बारे में जानते हैं। तुम देखने गए हो कि उसको नहीं पता है, उसको भी पता है। तो तुम जाना करो, ठीक है। तुमने एक क्वेश्चन पूछा कि हु इज महाराणा प्रताप, तो मैंने बता दिया कि एक बहुत बड़े वीर पुरुष जिन्होंने मुगल्स को हर बार हराया था और एट द एंड उनके ही लोगों ने उनका साथ नहीं दिया तो वो हार गए थे। इतने बड़े महान वीर पुरुष थे, जब तक वो जिंदा थे तब तक उनके राज्य में कोई मुगल एंट्री नहीं कर पाया था। इतने पावरफुल महाराणा प्रताप थे। ध्यान रखना इस चीज को, मैंने बता दिया, आप याद रखना, आप कभी किसी से मत पूछना, वरना तुम, मैं तो सिर्फ थोड़ी बहुत बातें बोला हूं, दूसरा कोई बंदा रहेगा ना वो तुम्हारे ऊपर भड़क जाएगा। <laughs> मैं तो अभी जैसे कि ये तो ऐसी बात हो गई कि तुम ऐसा कहो कि हुई छत्रपति शिवाजी महाराज, तो मैं तो ऑब्वियस सी बात है भड़क जाऊंगा, भाई तू जानता नहीं उनके बारे में, मैं तो भड़क जाऊंगा, मैं पक्का भड़क जाऊंगा, मैं तो भड़क जाऊंगा, सिर्फ दूसरा बंदा मार भी देगा तो ये बात ही अलग है, वो तो चमटा भी देगा एक दो झापड़ कान के नीचे, ये तू किसकी बात कर रहा है, तू जानता नहीं है कौन है, हमारे दैवत है, उनके बारे में नहीं जानता तो किसी के बारे में नहीं जानता। वो तुम एमजीओ वाला जोक देखे हो? <laughs> जो कलुआ के बारे में नहीं जानता वो किसी के बारे में नहीं जानता। मार गोली पीछे इसके। <laughs> तो ओके, और हाँ, अगर मैंने किसी को बुरा कहा हो तो उसके लिए really sorry, sorry for this, अगर किसी को हर्ट हुआ हो, बट मैंने बता दिया कि कौन क्या था। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो सिंगल सेल प्रोटीन समझ गया, आगे बढ़ते हैं। मोर ओवर आगे पढ़ते हो, थोड़ा सा आगे पढ़ के निकलते हैं। Human population in underdeveloped and even in the developing countries is suffering from protein malnutrition, resulting into varieties nutritional diseases. तुम सबको पता है कि साउथ अफ्रीका में एक बहुत ही एरिया है जहाँ पे बेचारे लोगों के पास न्यूट्रिशन बिल्कुल नहीं है और आज के वक्त में वो बहुत डाउन है, प्रोटीन की कमी है, मैल न्यूट्रिशन का शिकार है। टू फाइट विद दिस, अरे अपना भारत देश खुद 2010 तक हम इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, हमारे भारत देश में खुद हंगर का इतना बड़ा लफड़ा है। हमारा भारत देश आज भी हंगर इंडेक्स में 100 का आंकड़ा पार करता है। मतलब हमारे देश में आज भी मिनिमम 10,000 से ज़्यादा लोग भूख के वजह से मरते हैं। बच्चों, तुम कभी सोच सकते हो कि हमारे भारत देश में आज के वक्त भी 10,000 से ज़्यादा लोग हर साल खाना ना मिलने के वजह से मर जाते हैं? कभी सुना है तुमने इस चीज? तुम्हें बिलीव होगा? तुम्हें जानते हो क्यों बिलीव नहीं होगा? क्योंकि तुमको मिल रहा है ना, इसलिए तुमको बिलीव ही नहीं हो सकता। बट ये फैक्ट है, दिस इज फैक्ट गाइस, मेरी बात मानो, this is fact, this is reality. हम लड़ते रहते हैं कि कौन कहां से आया है, कौन क्या है, बट हमारे भारत देश की रियल सिचुएशन ये है। आज भी तुम जाके अभी अभी अपने इंडिया में, आ, अपने सॉरी गूगल में सर्च करो इंडिया के बारे में कि इंडिया हंगर इंडेक्स में कितने रैंक पे है, अभी अभी सर्च करो, मैं तुम्हें अभी दिखाता हूं कि कितने रैंक पे है, अभी मैं तुम्हें सर्च करके दिखाता हूं, ठीक है। चलो आ जाओ, मैं तुमको खुद सर्च करके दिखाता हूं कि इंडिया आज के वक्त में कितने रैंक पे आता है हंगर इंडेक्स में। मैं चाहता हूं कि तुम अभी देखो, मैं खुद चाहता हूं कि तुम अभी देखो, आ जाओ, ठीक है, जस्ट वेट अ मिनट। अरे भाई थोड़ा बड़ा हो जा भाई, चलो आ जाओ, दिखाता हूँ मैं तुम सबको दिखाता हूँ, ठीक है। देखो थोड़ा इसको बड़ा करके और सर्च करके दिखाता हूँ, आ जाओ। देखो गूगल में गया, सर्च कर रहा हूँ इंडिया हंगर इंडेक्स, सर्च किया और ग्लोबल हंगर इंडेक्स में टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़ आप यहाँ पे ध्यान पे देखो 107 नंबर पे आता है। मतलब भारत देश में, भारत देश में आज भी दिख रहा है तुम लोग को, भारत देश में, भारत देश में आज भी 121 देशों में से 107वें नंबर पे आता है, जिसमें इतने पीछे है ये, भूखे से लोग मर रहे हैं। मतलब कि इसको एक नंबर पे, मतलब और कम नंबर पे होना चाहिए, 120, 130, 300 ऐसा पार करना चाहिए। जस्ट इमेजिन बच्चों, जो पहले नंबर में होगा वहां के लोग तो खाना ही नहीं मिलता होगा उनको, वो तो मर गए होंगे भूख से। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत देश 107वें नंबर में आता है। मतलब कि भारत देश तो कहीं ना कहीं ठीक है, इससे भी गंदी सिचुएशन तो 106 देशों की है जिससे पीछे भारत देश है। मतलब समझ रहा है, मतलब भारत देश 107वें नंबर में आता है और इससे भी गंदी सिचुएशन उन 106 देशों की है जो इससे और भी आगे हैं। तो आप जरा सोच लो बच्चों कि हम कितने लकी हैं कि हमें खाना मिलता है। हम बहुत लकी हैं कि हमें खाना मिलता है। दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जिनको खाना तक नसीब नहीं होता है। इसलिए जो तुम्हारे सामने आ जाता है ना खाना, उस खाने को चुपचाप खा लिया करो, क्योंकि लाइफ में सबको खाना भी नहीं मिलता है। दुनिया में ऐसे, हमारे भारत देश की सिचुएशन ऐसी है कि इंडिया के अंदर आज भी, इंडिया के अंदर आज भी दस हजार से ज़्यादा लोग मर जाते हैं भूख की वजह से। तो मैं तुम्हें झूठी चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, मैं फैक्ट बोलता हूँ, और इसलिए तुम्हें मेरी बातें कड़वी लग सकती हैं, बट मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये सच्चाई है, ये रियलिटी है हमारे देश की। हम इस प्रैक्टिकल फाइट से नहीं लड़ते, हम पॉलिटिक्स में आकर के मी मराठी, मी राजस्थानी, मी गुजराती ये करके हम फाइट करते हैं। और हमारे भारत देश की रियल प्रॉब्लम ये है कि इतने अच्छे देश में हो करके भी, जिसकी इकोनॉमी दुनिया के पांचवें छठवें नंबर में आती है, थ्री ट्रिलियन की इकोनॉमी जिस देश की है, जिस देश में दुनिया की सबसे सुपर पावरफुल आर्मी है, थर्ड नंबर पे हम आते हैं, वो देश में दस से बीस हजार लोग हर साल भूख की वजह से मर जाते हैं। मतलब खाना नहीं मिलता इसलिए वो लोग मर जाते हैं। सोचो ये कितनी बुरी बात है। तो हम बातें करते हैं दुनिया भर की, लेकिन ये सच्चाई है। इसीलिए तुम कभी भी पॉलिटिक्स के चक्कर में मत पड़ना। तो मेरी बातें कड़वी लगेंगी, बट मैं यही, मैं जो सही कहता हूँ वही होता है, ठीक है। और अगर किसी को बुरा लगता रहेगा तो I am really sorry, उस चीज़ को बुरा मत मानना आप लोग, ठीक है। तो क्योंकि हो सकता है कभी-कभी कि मैं, मैं नॉन महाराष्ट्रियन रीजन से हूँ, तो मेरी बातें अलग हो सकती हैं ना, मेरे वर्ड अलग हो सकते हैं, तो थोड़ा सा वो वर्ड तुम्हारे में रॉन्ग होगा, तुम्हें बुरा लग जाएगा, बट मैं, मेरा कोई इंटेंशन नहीं होता किसी के दिल को दुखाना, ठीक है। तो कोई बुरा मत मानना कभी भी, ठीक है। चलो ध्यान रखो। तो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, चलो अब आगे पढ़ाई करेंगे, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना। To fight with this, effort are undertaken by conventional method to increase the food yield by different method of crop improvement, use of biofertilizer, biopesticide, chemical fertilizer and high yielding varieties. Green revolution. मतलब कि ये हंगर इंडेक्स को, ये भूख को मिटाने के लिए खाना पैदा करना पड़ेगा, और खाना तभी पैदा होगा जब क्रॉप इंप्रूवमेंट होगा, बायो फर्टिलाइजर बनाएंगे, बायो पेस्टिसाइड बनाएंगे, केमिकल फर्टिलाइजर बनाएंगे, ग्रीन रिवॉल्यूशन करेंगे, Plant Breeding करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन करेंगे।
तब जाके खाना हमारे लाइफ में आएगा, आगे बढ़ेंगे हम। और one such way is production of SCP, single cell protein. तो अभी जो मैंने बताया आपको कि केमिकल फर्टिलाइजर बनाओ, बायो फर्टिलाइजर बनाओ, हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक यूज करो, Plant Breeding करो, है ना, कुछ भी करो, लेकिन उसके साथ एक और टेक्निक है SCP, single cell protein technique, इसका भी इस्तेमाल करो और इसकी मदद से तुम बहुत आगे बढ़ सकते हो। और सिंगल सेल प्रोटीन की, आ, जो जरूरत थी वो कब आई हमारे लाइफ में? ये वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे। बच्चों आपने इतिहास में, हिस्ट्री में पढ़ा होगा, ध्यान देना अच्छे से, आपको जो मैं बात बता रहा हूं, आपने हिस्ट्री में बच्चों पढ़ा होगा, ध्यान देना अच्छे से, हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि जब पूरे दुनिया में वर्ल्ड वॉर वन हुआ था, कितने लोग जानते हो वर्ल्ड वॉर वन के बारे में? विश्व युद्ध वन, पहला प्रथम विश्व युद्ध, भारत का पहला विश्व युद्ध, वर्ल्ड वॉर वन, कितने लोग जानते हो? वैष्णवी बताओ जल्दी, तनुजा, शेख तनवीर, विश्व युद्ध के बारे में वैष्णवी तुम जानती हो? राजवर्धन तुम जानते हो? शिवानी, पूनम, योगिनी, साक्षी, राधिका, चैतू, अमन, पूनम, प्रायन-, प्रियांशु, गायत्री, एनीबडी? चलो जानते हो। विश्व युद्ध के टाइम पे हमारा भारत देश अंग्रेजों का गुलाम था। इन अंग्रेजों ने ही हमें गरीब, हमें भिखारी बना दिया। हमारे देश में कोई भी ऐसा संघ नहीं था जो जंगलों में रहता था। मतलब आज अंग्रेजों की वजह से हम इस बिछड़े, मतलब पिछड़े एरिया में आ गए। हमारा भारत देश इतना नहीं बटा हुआ था जितना अंग्रेजों ने बांट दिया। अंग्रेजों के काल में हम बहुत पीछे हो गए थे और विश्व युद्ध में भारत देश कभी लड़ाई किया ही नहीं। लेकिन सच कहूं विशित, तो भारत देश के अंदर ब्रिटिश अंग्रेजों ने विश्व युद्ध किया और वर्ल्ड वॉर के अंदर हम इंडियन आर्मी को भी लेके चला गया, क्योंकि हम उनके गुलाम थे, तो हमारी इंडियन पब्लिक को लेके वहां चले गए, जबकि हम इंडियंस का कोई झगड़ा ही नहीं था दूसरे देशों से, लेकिन हम गुलाम थे अंग्रेजों के, और अंग्रेज जहां देखो वहीं झगड़ा करते थे। तो इन्होंने हमारे पब्लिक को भी ले जाके वहां युद्ध में झोंक दिया, हमारे इंडियन आर्मी को भी ले जाके झोंक दिया। तो बच्चों इससे यह लॉस हुआ कि जब वर्ल्ड वॉर वन हुआ तो वर्ल्ड वॉर वन में तीन करोड़ लोग मारे गए थे। कितने लोग मारे गए? एक साथ तीन करोड़ पब्लिक मरी थी। क्या आप बिलीव कर सकते हो बच्चों? एक साथ तीन करोड़ पब्लिक, मतलब जितने लोग मुंबई में रहते हैं वो सब मर गए। समझ रहा है? इतनी पब्लिक मुंबई में तो आज के वक्त में एक करोड़ तो ज्यादा ही पब्लिक है, पांच दस करोड़ है। मतलब सोचो तीन करोड़ लोग मारे गए, आप बिलीव नहीं कर सकते हो। कभी आप इतना बड़ा नंबर इमेजिन कर सकते हो? तीन करोड़ पब्लिक कितने बड़े एरिया में रहती होगी। अब सोचो बच्चों, इतनी पब्लिक तो इतने मेल, मेल आदमी, इतने आदमी मरे थे।
अब इन आदमी इन आदमी लोगों में इन्होंने शादी भी की होगी तो इनकी वाइफ, इनके बच्चे, विश्व युद्ध में जितने आदमी मर गए उनकी वाइफ के साथ रेप कर देना, कुछ भी कर देना, उनके बच्चों को मार के अपाहिज कर देना, मतलब विकलांग बना देना, उनके हाथ पैर तोड़ देना। इतना गंदा सिस्टम हो गया था वर्ल्ड वॉर वन में कि तीन करोड़ लोग मर गए, उनके आदमी मर गए तो उनकी वाइफ कहाँ जाएंगी? तो उनका गलत इस्तेमाल करना, उनके बच्चों को खत्म कर देना मार के, फिर उनके घर से पैसे छीन लेना, गुंडागर्दी करना, इतने सारे लोगों को मार के खत्म कर दिया। सोचो बच्चों। हाँ ठीक है राजवर्धन, जितने भी होंगे, मैं जो रियलिटी बता रहा हूं वो सुनो। विश्व युद्ध में ये हुआ, लोगों के घर में खाने तक का नहीं बचा था। मतलब ये जो ब्रिटिश, ब्रिटेन, जर्मनी, रशिया, ये जितने भी ये देश है ना, ये सारे देशों में खाने, फ्रांस, इन सब देशों में खाने को नहीं होता था, खाने को नहीं होता था। यू विल नॉट बिलीव, खाने तक को नहीं होता था इनके देश में। और दुनिया में बहुत डेंजर सिचुएशन आ गई थी, पूरी दुनिया भूख से तड़प रही थी, और उसमें भारत को अंग्रेजों ने गुलाम बना लिया था। और उसमें भी भारत देश को चूस के पूरा पैसा ले जाके वो अपने ब्रिटिश में रख लिया इन लोग ने। तो ब्रिटिशर्स को उस टाइम पे कोई प्रॉब्लम तक नहीं हुई, क्योंकि हमारे पैसे को मजा मार लिया उन लोग ने। सोचो बच्चों, तब जाके एम एस स्वामीनाथन, नॉर्मन बोरलॉग जैसे लोग आए और Plant Breeding करके और इन लोगों ने दुनिया को आगे बढ़ाया, लोगों को खाना दिया। उस वक्त लोगों की यह प्रॉब्लम नहीं थी कि मैं पिछड़ी जाति का हूं, तुम ब्राह्मण हो, तुम ठाकुर हो, तुम बड़ी जाति की हो, हम छोटी जाति की हैं, यह समस्या नहीं थी। इससे बड़ी समस्या यह थी कि हमें खाना दो पहले, हम भूखे मर जाएंगे, हमें खाना चाहिए, हम भूख से तड़प तड़प के मर जाएंगे, हमारे पान, हमें पानी दो, साफ पानी चाहिए, साफ खाना चाहिए, रहने को घर चाहिए, कपड़ा चाहिए पहनने को, हम नंगे घूम रहे हैं दुनिया में। वो ज्यादा जरूरी बड़ी प्रॉब्लम थी दुनिया में। समझा मैं क्या बता रहा हूं तुम लोग को? सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह थी कि हमें खाना दो पहले, हम जिंदा तो रहें, तब ना हम बताएंगे कि हम कौन सी जाति के लोग हैं, वो बात की प्रॉब्लम है। पहले हमें खाने पे ध्यान देना पड़ेगा। तब जाके M S Swaminathan, doctor Norman Borlaug जैसे लोग आए, Plant Breeding किया, म्यूटेशनल ब्रीडिंग किया, उसके बाद उन्होंने hybridization technique, tissue culture technique, single cell protein technique का इस्तेमाल करके उन सब लोगों ने हमारे भारत देश में नहीं पूरी दुनिया में ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया और दुनिया को खाना दिया, न्यूट्रिशनल खाना दिया, लोगों को समझ दी, लोगों के अंदर ताकत आई, लोग आगे बढ़ पाए। ये रीजन था गाइस। और हम लड़ाई करते छोटी छोटी बातों के लिए। यही हमारे बुक में लिखा हुआ है कि जो एससीपी था, सिंगल सेल प्रोटीन, ये अब आने वाला फ्यूचर है, ये दुनिया का फ्यूचर है, ये ध्यान रखो अच्छे से। तो सिंगल सेल प्रोटीन ये फ्यूचर है, ध्यान रखो अच्छे से इस चीज को। चलो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में जानते हैं। तो micro organism like algae, fungi, yeast, bacteria, इन सब में बहुत ज्यादा हाई प्रोटीन कंटेंट जहां होता है वहीं ये जिंदा रहते हैं।
ये जो माइक्रोब यानी कीड़े मकोड़े जो हैं ये सबसे ज्यादा वुड यानी लकड़ी में होते हैं, सॉ डस्ट में, कॉर्न कॉब्स में, paraffin and alkane, sugar cane molasses, sugar cane को फेंकने के बाद नहीं क्या जूस निकालने के बाद जो बचता है वो, ह्यूमन में, एनिमल वेस्ट में, अभी गोबर, गाय का गोबर या आ, जो भैंस का गोबर होता है, बकरी का गोबर, इन गोबर में भी बहुत बैक्टीरिया होती है। गाय के गोबर का तो इस्तेमाल होता है जिससे बैक्टीरिया खत्म हो जाती है, बट जो बैल का गोबर है और बाकी लोगों का गोबर है, इन सब में बहुत बीमारी होती है, तो थोड़ा ध्यान रखना। तो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे देखो यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है इनका इस्तेमाल करके नाइट्रोजन जिनमें प्रेजेंट होता है। अब देखो आप सबको बच्चों पता होगा कि हमें जिंदा रहने के लिए प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट चाहिए, रोटी चावल चाहिए, लेकिन प्लांट को जिंदा रखने के लिए नाइट्रोजन चाहिए। नाइट्रोजन के बिना प्लांट जिंदा नहीं रह सकता। तो उसको हाई क्वालिटी प्रोटीन वो तभी देगा जब उसको तुम नाइट्रोजन प्रोवाइड करोगे, चाहे वो एनिमल रहे चाहे वो कोई भी रहे, चाहे आ, इंसान रहे। तो जो सिंगल सेल प्रोटीन जो होते हैं ये rich in vitamin, rich in vitamin B complex, rich in mineral, fat, सब में रिच होते हैं, बहुत होता है इनके पास ये चीजें, और इससे अचीव होती है बहुत सारी चीजें, बहुत सी बीमारियों को हम दूर कर पाते हैं। और इसकी मदद से हम कैटल की फार्मिंग करते हैं, पोल्ट्री खोलते हैं। पोल्ट्री पता ना जिसमें चिकन मटन वो क्या रहता है, चिकन क्या होता है मटन क्या होता है मुझे नहीं पता, नहीं क्या ये मुर्गी लोग पोल्ट्री का फॉर्म होता है ना, वही फिशरीज, फिश का फॉर्म होता है ना, जहां पे मछलियों को पालते हैं। मतलब बच्चों ये होता है यहाँ पे कि अभी आप समुद्र में जाते हो, मछलियां को मार के घर में लेके आते हो, मच्छी मार के, तो वो मछलियों में प्रोटीन है क्या? किसी मार के खा रहे हो बस। ऐसा मछली खाओ जिसमें प्रोटीन हो। तो वैसी मछलियों को पहले हमें पालना पड़ेगा। तो वैसी मछलियों को पहले पकड़ के लेके आओ समुद्र से, फिर उसको घर में ले जाओ और उसको वो चीज खिलाओ जिससे मछली मोटी हो जाए। जैसे बकरा काटने से पहले बकरे को खिलाते हैं लोग, वैसे ही मछली को लेके आओ घर में पहले और उस मछली को पहले खिलाओ पिलाओ, प्रोटीन वाला खाना दो, फर्टिलाइजर दो, बढ़िया कुछ उसको खिलाओ पिलाओ, फिर उसको काट के लोग खाते हैं, फिर बेचते हैं लोग। ऐसा सीरियसली होता है। पोल्ट्री फार्मिंग में भी सेम ऐसे ही कैटल फार्मिंग में भी होता है। तो यहां पे थोड़ा पढ़ लोगे कि इनका किनका यूज है। फंगाई में एस्परजिलस नाइजर, यीस्ट में सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी, अलगी में स्पाइरुलिना, फिर बैक्टीरिया में मिथाइलोफाइलस, मिथाइलोट्रोपस, ये सब बहुत डेंजर नाम है, याद करना है कर लो, ये सब बहुत इस्तेमाल होते हैं। और लास्ट टॉपिक है बायोफोर्टिफिकेशन, जो एक ऐसा मेथड है बायोफोर्टिफिकेशन जहां पे क्रॉप्स की ब्रीड को हम प्रोड्यूस करते हैं हायर लेवल विटामिन पाने के लिए, हायर लेवल मिनरल फैट पाने के लिए। बायोफोर्टिफाइड फूड के अंदर ज्यादा प्रोटीन, ऑयल कंटेंट की quality, vitamin content, micronutrient content, quality अच्छी होती है, सब कुछ पाया जाता है। बच्चों मैंने आपको बताया भी था कि मैं प्योर वेजिटेरियन हूं, और जब मैं प्योर वेजिटेरियन हूं तो मेरे अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो गई।
तो जब मेरे अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो गई तो मैं तो वेज नहीं खा सकता। हाँ, ये लास्ट टॉपिक है आज का, शिवम पांडे। तो जब मैं नहीं खा सकता नॉन वेज तो मैं विटामिन बी ट्वेल्व को कैसे ठीक करूंगा अपने बॉडी के अंदर? मुझे विटामिन बी ट्वेल्व चाहिए, और मैं विटामिन बी ट्वेल्व तभी आएगा जब मैं मछली खाऊंगा या फिर अंडे खाऊंगा, लेकिन मैं प्योर वेजिटेरियन हूं तो मैं नहीं खा सकता, मैं नहीं खाता हूं, मेरी मर्जी, इट्स माय चॉइस। तो मैं अब क्या करूं, मैं कैसे विटामिन बी ट्वेल्व अपने लाइफ में लेके आऊं? तो मैं क्या खाऊंगा? Biofortified food. Biofortified food वो फूड होता है जो वेज से ही बनता है, लेकिन क्या होता है कि उसके अंदर जेनेटिक चेंजेस करके और ऐसा फूड बनाया जाता है जिससे high level of protein, high level of vitamin B twelve पाया जाता है। और वैसे फूड को अगर मैं खाऊंगा तो मैं बिना नॉनवेज खाए मेरे अंदर ताकत आ जाएगी, मेरे अंदर विटामिन बी ट्वेल्व आ जाएगा। तो ये बायोफोर्टिफिकेशन बहुत अच्छी टेक्निक है, इससे कोई नुकसान नहीं होता इंसान को, प्योर और नेचुरल टेक्निक है, बहुत अच्छी टेक्निक है ये, ठीक है। तो यही फूड मैंने भी खाया तीन दिन, सब सही हो गया। <laughs> ठीक है, बाकी आप यहां पढ़ लो, सम एग्जांपल्स ऑफ बायोफोर्टिफिकेशन यहां दिया हुआ है, एग्जाम्पल्स पढ़ लेना। एग्जाम्पल क्या समझाऊं अब मैं, पढ़ लेना। And thank you so much for today's topic. तो कैसा लगा आज का लेक्चर? अगर अच्छा लगा हो तो तुम सब मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, ये मेरी आईडी है। और कल मिलेंगे वापस से इसी लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय। समझा? तो कल वापस से इसी लेक्चर में मिलेंगे धमाकेदार। और कमेंट कर दिया करो यार, तुम लोग लाइक नहीं करते हो लेक्चर को, अपने दोस्तों में शेयर भी नहीं करते हो। तो अच्छा लगेगा लेक्चर तो लिख देना कमेंट, मस्त सब बच्चे कमेंट करो, एक एक बच्चा कमेंट करके जाएगा कि लेक्चर कैसा है, एक एक बच्चा कमेंट करेगा कि लेक्चर आज का कैसा था, ठीक है। सारे बच्चे बताओ, मैं यार दो घंटे से बोल रहा हूँ यार लगातार। <laughs> हाँ, तो मज़ा आ गया पढ़ के, ठीक है। तो दो घंटे से पढ़ा रहा था, बढ़िया, आज मज़ा आया पढ़ने में। चलो अब मिलेंगे कल वापस से चार बजे। कल शायद ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, कल या परसों, ऐसा करके फटाफट पूरा BIOLOGY उड़ा देंगे मस्त अच्छे से पढ़ते हुए। बहुत अच्छे अच्छे चैप्टर हैं ये, मज़ा आता है पढ़ने में। तो bye bye guys, take care, love you a lot, always love you to everyone. नहीं तो बोलेगा भैया मुझे मार दिए प्रपोज, अब अब मैं हो गई इनकी। <laughs> तो ऐसे नहीं होता, ठीक है। तो always love you everyone, everyone, thank you so much for your love and support. ऐसे ही पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, आगे बढ़ते रहो ऑलवेज, ठीक है। टेक केयर। और इंस्टाग्राम में फॉलो करना मत भूलना। टेक केयर, बाय बाय, कल मिलेंगे। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, नोट्स वगैरह मिल जाएगी बढ़िया, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर।